एवरीवन, मैं सुनीता सिंह स्वागत करती हूँ आप सभी का Yare Chemistry Classes में। और आज अपने क्लास में करेंगे class 11 chemistry chapter 4 chemical bonding and molecular structure से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फॉर 2023। जो आप लोगों का सिलेबस है 2023 के लिए सीबीएसई की तरफ से सिलेबस मैंने पहले बता रखा है आपको, video link syllabus का मैं दे दूंगी आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स दोनों में, आप जहां से कंफर्टेबल हो वहां से देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि जो सिलेबस है तो आपके सिलेबस में जितना पढ़ना है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे मैंने 25 क्वेश्चंस कलेक्ट किए हैं। 25 क्वेश्चंस मैं आपको अभी करवाऊंगी और आपको बता दूं कि 25 क्वेश्चंस फुल कॉन्सेप्ट के साथ समझाऊंगी, मतलब आपको कहीं कोई परेशानी नहीं होगी समझने में, आप खुद से खुद समझने लगेंगे और ChemicalBonding आपके लिए चुटकी बजा मतलब हलवा हो जाएगा, खेल हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ समझिएगा एक बात पहले कि इस वीडियो के अंदर जितने भी क्वेश्चंस हैं, यानी 25 जो क्वेश्चंस हैं जो बहुत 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 इंपॉर्टेंट हैं वो मैंने लिया है। साथ ही साथ जिस एक क्वेश्चंस को समझने के बाद आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस सॉल्व कर सकते हैं वैसे क्वेश्चंस, क्वेश्चंस को मैंने यहाँ पे कलेक्ट किया है। आप मेरे वीडियोस को अगर रेगुलर विजिट करते होंगे, देखते होंगे तो आपको ये समझ में आता होगा बच्चों मैं बहुत एनालिसिस करके क्वेश्चन आपके लिए लाती हूँ, ये देख के लाती हूँ कि हाँ कौन सा ऐसा क्वेश्चंस होगा जिस क्वेश्चन को कर लेंगे बच्चे तो इससे जितने भी टाइप्स के different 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 questions पूछे जाएंगे वो सारे आप कर सकते हैं। तो ये मेरी कोशिश होती है, इसलिए आपके लिए ज़रूरी हो जाता है कि आप सारे क्वेश्चंस को देखिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना क्लास। आपको जो समझाया है उस बात को समझिए। आपको अगर एक बारी में भारी लगता है देखना तो आप एक बार से दो बार में देखें, लेकिन देखें पूरा पूरा, ताकि कॉन्सेप्ट किसी चैप्टर का आप कॉन्सेप्ट लेने बैठे हो तो पूरा ले लो ना, आधा अधूरा ज्ञान क्यों लेना, ठीक है। तो इस वजह से चलिए, तो जो समझाना था मैंने समझा दिया आपका टाइम लेकर। अब चलते हैं अपने क्लास की ओर। क्लास में जो पहला क्वेश्चन मैंने लिया है वो चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन ही है। जैसे जो चैप्टर का नाम है पहले वो जरूर जानकारी आपको जरूर होनी चाहिए कि ChemicalBonding होता क्या है आखिर, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है आपका, define the term chemical bond, what are its different types, ठीक है। तो टर्म ChemicalBond का मतलब क्या है, तो ये जो होता है एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, या यूं कहिए कि attractive force, force of attraction जो कि एटम्स और आयंस को बॉन्डेड रखता है, बाइंडिंग करके रखता है, that is called chemical bond. ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। The attractive force which holds various constituent atoms and start together different chemical species is called chemical bond, ठीक है। तो ChemicalBond के टाइप्स होते हैं, एक होता है इलेक्ट्रोवैलेंट या आयोनिक बॉन्ड, दूसरा होता है दूसरा होता है कोवैलेंट बॉन्ड, तीसरा कोऑर्डिनेशन बॉन्ड और चौथा मेटालिक बॉन्ड, फिर एक हाइड्रोजन बॉन्ड और सिक्स नंबर पे वंडरवाल फोर्स। ये वंडरवाल बॉन्ड, बॉन्ड भी आप बोल सकते हो, फोर्स लिख दिया है मैंने। यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रोवैलेंट और आयोनिक बॉन्ड कैसे बनता है, by the transfer of electron, lose और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, है ना। तो आप इसमें सिर्फ जानकारी के लिए इतना सा कर लेना कि ये बनता कैसे है, by the by the transfer of transfer of electrons, ठीक है, यानी जैसे NaCl का बनना, ठीक है। कोवेलेंट बॉन्ड होता है by the sharing of electron, by the sharing, sharing of electron between two atoms, ठीक है, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। सिर्फ इतना आपको जानकारी रखना है कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में कि क्या होता है। तो by the sharing of electrons of electrons between two atoms, ठीक है, ये बात आ गई समझ में आपके। अब देखिए कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का मतलब होता है ये एक तरह का कोवेलेंट बॉन्ड ही होता है, लेकिन ये डायरेक्शनल, मतलब कोवेलेंट बॉन्ड डायरेक्शनल होता है, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड भी डायरेक्शनल होगा क्योंकि ये एक टाइप्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड ही है। लेकिन इसमें जो होता है ना, यहाँ मैंने क्या लिखवाया कि sharing of electrons between two atoms, but coordination bond में क्या होता है कि lone pair of electrons shared by only one atom, ठीक है, एक ही एटम के द्वारा इलेक्ट्रॉन डोनेट किया जाता है, जिसके पास लोन पेयर होता है वो देता है, ठीक है। तो जैसे इसको एरो से दिखाया जाता है, तो देखिए एक्चुअली होता क्या है, एन एच, मान लीजिए जैसे एन एच थ्री आपने बनाया तो एन एच थ्री यानी एच एच एच, ठीक है, लोन पेयर है इसके पास दो, दो चार दो छः दो आठ हो गया। ये क्या करता है, बी एफ थ्री को इलेक्ट्रॉन देता है। तो ये जो आप देख रहे हैं ना, बी एफ थ्री के पास देखिए क्या हो गया, बी के पास डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन की कमी है ऑक्टेट पूरा होने के लिए, जबकि हमारे अमोनिया का क्या है, नाइट्रोजन का क्या हो रखा है, ऑक्टेट कंप्लीट हो रखा है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन दे रहा है ना, इसे बोलते हैं, इस तरह से एरो से इलेक्ट्रॉन देने को कहते हैं कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड, कोऑर्डिनेशन। जब आप ट्वेल्थ में जाओगे तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड ही पढ़ना है आपको, जिसमें इसी तरह से इलेक्ट्रॉन दिया जाता है, ठीक है, एक पूरा चैप्टर है इसके रिलेटेड, तो थोड़ा सा जानकारी आपने ये भी रख लिया। अब देखिए मेटालिक बॉन्ड का मतलब होता है ये सारे के सारे जो आप देख रहे हैं ना, ये टाइप्स ऑफ हाइड्रो, ये कोवेलेंट बॉन्ड ही है एक तरह का, सिर्फ बनने का अलग अलग तरीका है, कहाँ कहाँ बनेगा। जैसे इसमें शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बना। मेटालिक बॉन्ड में क्या होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता है, कहाँ, मेटालिक लस्चर में। जैसे आपको पता है कि मेटल्स क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन लूज करते हैं, तो जो कटायन बनता है और जो ये इलेक्ट्रॉन निकल, इसका जो इलेक्ट्रॉन है निकलता है जो मेटल्स का, वो लोग आपस में एक अट्रैक्शन, अट्रैक्टिव फोर्स महसूस करते हैं, जिसका नाम होता है मेटालिक बॉन्ड। यानी एम टू प्लस जैसे बना तो टू इलेक्ट्रॉन बाहर गया, तो यहाँ पे ये पॉजिटिव चार्ज है, ये इलेक्ट्रॉन है, तो इन दोनों के बीच क्या होता है, एक अट्रैक्शन होता है, electro, electrostatic force of attraction काम करता है, जिसे उस केस में मेटालिक बॉन्ड कहा जाता है, क्योंकि ये मेटल्स है इसलिए, ठीक है। हाइड्रोजन बॉन्ड के बारे में अभी आगे आपको पढ़ाऊंगी, इसलिए यहाँ पे थी, सिर्फ इतना जान लीजिए कि ये बॉन्ड तभी बनता है जब एक मॉलिक्यूल के पास मतलब इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिफरेंस होना चाहिए, तब ये बनता है। यानी एक हाईली इलेक्ट्रोनिगेटिव होना चाहिए, दूसरा लेस तो देखिए मेनली इसमें क्या होता है, मेनली इसमें क्या होता है कि एक, एक मान लीजिए कि एच एफ है, तो इसमें जैसे एच एफ है तो इसके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन जाएगा। कैसे? क्योंकि एफ बहुत इलेक्ट्रोनिगेटिव है और एच जो है वो लेस इलेक्ट्रोनिगेटिव है, तो एक एच एफ मॉलिक्यूल दूसरे एच एफ, एच एफ से क्या होगा, अटैच हो जाएगा किसके थ्रू, हाइड्रोजन बॉन्डिंग के थ्रू। तो ये क्या कहलाता है, एच बॉन्डिंग कहलाता है। ये, ये आपको पढ़ना है आगे, टाइप्स ऑफ हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी पढ़ना है, इसलिए यहाँ पे ज्यादा डिटेल नहीं करेंगे। वंडरवाल फोर्स का जान लीजिए क्या होता है। वंडरवाल फोर्स जो होता है ना, ये सबसे वीक फोर्स है। इतना जो आप बॉन्डिंग देख रहे हैं ना, ये सब में सबसे कमजोर है, इसलिए सबसे नीचे पढ़ाया जाता है इसको। वंडरवाल फोर्स का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए जब एटम के फॉर्म में है, एटम दूर दूर है, तो उस समय जो उन लोगों के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता है, या मॉलिक्यूल है, ये ध्यान रखिएगा, एटम या मॉलिक्यूल, आयन की बात नहीं करता है ये, ठीक है। तो मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल अगर है, दूर दूर भी है, तो इन ये जब आपस में ऐसे ही मॉलिक्यूलर फॉर्म में, एटम्स के फॉर्म में अट्रैक्शन जो महसूस करते हैं, उस अट्रैक्शन को बोलते हैं वंडरवाल फोर्स। एक मतलब इमेजिनरी टाइप से समझिए कि एटम एटम जब दूर दूर भी है तो उसके बीच में ये माना जाता है कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम कर रहा है, तो उसी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का नाम दिया जाता है वंडरवाल फोर्स, ठीक है। ये बहुत वीक फोर्स है, ये कोवेलेंट बॉन्ड से बहुत कमजोर फोर्स होता है। ओके, क्लियर। तो यहाँ पे आपने कितना चीज समझ लिया कि बॉन्ड होता क्या है और टाइप्स ऑफ बॉन्ड क्या होते हैं। थोड़ा थोड़ा नॉलेज आपको हर चीज का रखना चाहिए, क्या पता कहाँ पे क्या आपके काम आ जाए। मान लीजिए वंडर तरीके से आपने देखा कि इतने तरह के बॉन्ड होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टू कहता है why covalent bonds are called directional bond whereas ionic bonds are called non directional bond. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके NCERT बुक का ये क्वेश्चन है, मुझे भी चांस की आ जाए। तो यहाँ पे देखिए समझिएगा, कोवेलेंट बॉन्ड डायरेक्शनल होता है क्योंकि वो ओवरलैपिंग ऑफ ऑर्बिटल से बनता है, ऑर्बिटल ओवरलैप करता है तब कोवेलेंट बॉन्ड बनता है। तो ऑर्बिटल के ओवरलैपिंग के लिए जरूरी है, तो ऑर्बिटल के ओवरलैपिंग के लिए जरूरी है कि आपका जो ऑर्बिटल हो डायरेक्शनल हो, एक डायरेक्शन में आएगा तभी तो एक दूसरे से मर्ज करेगा। जब डायरेक्शन ही अलग अलग हो जाएगा तो मर्जिंग नहीं होगा, इसलिए ये डायरेक्शनल होता है। जबकि आयोनिक बॉन्ड जो बनता है ना, वो तो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है ना, यानी इलेक्ट्रॉन दे देता है, जो मेटल होता है वो नॉन मेटल को इलेक्ट्रॉन दे देता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन देने के लिए डायरेक्शन का नीड नहीं है, देने के लिए नीड नहीं है, ओवरलैपिंग होता तो जरूरी है, लेकिन यहाँ तो इसको दे देना है, ट्रांसफर कर देना है, तो ट्रांसफर तो कैसे भी कर देना है, ठीक है। तो ये चीज क्या होता है, ये नॉन डायरेक्शनल हो जाता है, ठीक है। तो ये कोवेलेंट बॉन्ड हुआ, ये आयनिक बॉन्ड हुआ। आप देख रहे हैं किस तरह से कोवेलेंट बॉन्ड बनने के लिए हाइड्रोजन का एक ऑर्बिटल मतलब वन एस वन और वन एस वन ओवरलैप करके ये बनाता है एच सिंगल बॉन्ड एच। तो ये, ये जो सिंगल बॉन्ड आप देख रहे हैं वो कोवेलेंट बॉन्ड कहलाएगा, और ये जो अट्रैक्शन देख रहे हैं that is your ionic bond या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड।
तो डेफिनेशन जो मैंने पढ़ाया वही यहाँ लिखा हुआ है। A covalent bond formed by the overlap of half filled atomic orbital which have definite direction, hence covalent bond is directional. In ionic compounds each ion, each ion, देखो बच्चा लोग कहीं कहीं पे एक ही वर्ड दो बार रिपीट हो गया होगा तो उसके लिए रोने मत लगना, लिखते वक्त हो जाता है वैसा अभी, ठीक है। In ionic compound each ion is surrounded by a number of oppositively charged ions and hence there are no definite direction. Okay clear, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा, explain the formation of chemical bond. आपको एक्सप्लेन करना है फॉर्मेशन ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड की कैसे बनता है, ठीक है। देखिए स्टेप बाय स्टेप हम लोग बढ़ रहे हैं, इसलिए आपको पूरा चैप्टर पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। मैंने जैसे चैप्टर पढ़ा रखा है अपने चैनल पे, आपको प्लेलिस्ट भी बना दिया है इसका, तो आप देख सकते हैं वहां से जो कॉन्सेप्ट ज़्यादा चाहिए होगा, जिसको डीपली आपको समझने की जरूरत है, तो वहाँ आप देख सकते हैं जाके। वहाँ मैंने मतलब मान लो पर्टिकुलर एक वीडियो बनाया किसी एक खास टॉपिक पे, तो वो ऑब्वियस है कि थोड़ा सा उसमें ज़्यादा समझाया जाएगा ही, ठीक है। तो चलिए, formation according to Kossel and Lewis, atoms combine together in order to complete their, uh, complete their respective octet so as to acquire stable inert gas configuration. ये जो है कीवर्ड है, की लाइन है, ठीक है, कि कौशल एंड लेविस कहते हैं कि एटम्स कंबाइन इसलिए करता है ताकि वो अपने nearest electronic, nearest inert gas configuration को प्राप्त कर ले और स्टेबल हो जाए, क्योंकि हम सभी को पता है कि इनर्ट गैस जो होते हैं वो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन वाले होते हैं, स्टेबल होते हैं, ऑक्टेट कंप्लीट रहता है, रिएक्टिव ज़्यादा नहीं होते हैं। तो इस वजह से क्या होता है, हर एक एटम्स चाहता है बाय, मतलब जैसे को कहते हैं ना कि बाय लूजिंग और गेनिंग इलेक्ट्रॉन या फिर ट्रांसफर ऑफ ये शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, वो चाहता है ऑक्टेट कंप्लीट करना, बस फंडा है ऑक्टेट कंप्लीट करना। तो ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए ये काम होता है, केमिकल बॉन्ड बनाया जाता है। This can occur in two ways, दो तरीके से ये हो सकता है, by transfer of one or more electron from one atom to other, और दूसरा by sharing of electron between two or more. तो इससे जो बनेगा, शेयरिंग से जो बना वो कोवेलेंट कहलाता है। मेनली दो ही बॉन्ड होता है बच्चों, कोवेलेंट और आयोनिक, समझे। इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर से जो बना वो आयोनिक बॉन्ड, ठीक है, क्लियर, आपके बात समझ में आ गई। तो ये हो गया आपका केमिकल बॉन्ड बनने का कारण। कारण यही है कि सिर्फ ऑक्टेट कंप्लीट मतलब इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन प्राप्त करना होता है, नियरेस्ट इनर्ट गैस, जैसे कि उसके जस्ट लगे हुए, जैसे सोडियम है तो सोडियम का 11 होता है, तो इसके नियरेस्ट कौन सा इनर्ट गैस हुआ, नियन हुआ, क्योंकि नियन का कितना होता है, 10 होता है, इसलिए सोडियम आपका क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन को लूज करता है और बना लेता है Na plus. किसके जैसा कॉन्फ़िगरेशन कर लिया, 10, 11 में से एक इलेक्ट्रॉन चला गया, 10 इलेक्ट्रॉन, 10 इलेक्ट्रॉन किसके बराबर, नियन के बराबर, यही रीजन है, ठीक है। और क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन लेके 18 हो जाता है, आर्गन की तरह हो जाता है। क्लियर, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है, define octet rule, write its significance and limitations, ठीक है। तो ऑक्टेट रूल क्या कहता है, a Atoms of elements combine with each other in order to complete their respective octet so as to acquire the stable inert gas configuration. जो अभी जस्ट आपने पढ़ा, तो ऑक्टेट रूल ही वही कहता है कि ऑक्टेट क्यों कहा जाता है, इसे पता है आपको? जो अभी मैंने आपको बोलते समझाते वक्त बोला कि हर एक इनर्ट गैस का ऑक्टेट कंप्लीट होता है, यानी कि उसके आउटर मोस्ट सेल में एट इलेक्ट्रॉन होते हैं हर एक इनर्ट गैस में। तो हर एटम यही चाहता है कि वो इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन पा ले, ठीक है, अक्वायर कर ले। तो इनर्ट गैस अक्वायर कर ले, इट मीन्स क्या, ऑक्टेट कंप्लीट कर ले। इट मीन्स क्या, ऑक्टेट कंप्लीट कर ले, अपने आउटर मोस्ट सेल में ऑक्टेट कंप्लीट कर ले। अब ऑक्टेट कंप्लीट का मतलब होता है आउटर मोस्ट सेल में आठ इलेक्ट्रॉन का होना, आउटर मोस्ट सेल में एट इलेक्ट्रॉन का होना। तो that is why this rule is called octet rule. Octet rule क्यों कहला, क्योंकि आठ इलेक्ट्रॉन का कहानी है, इसलिए ऑक्टेट रूल। ओके क्लियर। तो उसके बाद देखिए सिग्निफिकेंस इसका क्या है, it helps to explain why different atoms combined with each other to form ionic compounds और कोवेलेंट कंपाउंड। जो आपने पढ़ा कि ऑक्टेट रूल का सिग्निफिकेंस यही है, फायदा यही है कि ये डिफाइन कर पाता है कि कोई भी एटम क्यों कंबाइन करता है एक दूसरे से और आयोनिक कंपाउंड और कोवेलेंट कंपाउंड बनाता है। अब देखिए लिमिटेशंस क्या हैं इसके, तो लिमिटेशंस है the rule fail to predict the shape and relative stability of molecule. ये जो रूल है ये आपके शेप और रिलेटिव स्टेबिलिटी को नहीं बताता है। साथ ही साथ देखिए it is based upon the inert nature of noble gases. However some noble gases like xenon and krypton form compound such as this. तो कहने का यहाँ मतलब ये हुआ कि आपने क्या देखा कि शुरू से कहा जा रहा है आपको कि हर एक एटम इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन को अक्वायर करना चाहता है। क्यों? क्योंकि वो स्टेबल नेचर के हैं, क्योंकि वो क्या है, स्टेबल नेचर के हैं। लेकिन अभी क्या है, मॉडर्न केमिस्ट्री में क्या देखा जा रहा है कि दो ऐसा आपका नोबेल गैस है, जेनॉन सबसे ज्यादा रिएक्टिव यही है, जेनॉन और क्रिप्टन दो ऐसा नोबेल गैस निकल कर सामने आ गया है जो कि रिएक्टिव हो गया है, जो कि रिएक्टिव नेचर का है। हाँ, ये आप कह सकते हैं कि जैसे और मेटल्स और नॉन मेटल्स होते हैं वैसे रिएक्टिव नहीं है, बट कंपाउंड तो बना रहा है ना, कंपाउंड बना रहा है। जो भी कंपाउंड फॉर्मेशन में भाग ले रहा है मीन्स कि वो स्टेबल नहीं है, स्टेबिलिटी उसके पास नहीं है। तब ऑक्टेट, ऑक्टेट का वेरिएशन होगा तभी तो बॉन्डिंग करेगा ना। आप समझिए इस चीज को, अगर ऑक्टेट पूरा है मेरा कंप्लीट, बाहर आउटर मोस्ट सेल में मेरे पास पूरा पूरा इलेक्ट्रॉन है, तो क्यों बॉन्डिंग करेंगे हम? बॉन्डिंग करने के लिए कुछ तो करना पड़ता है। तो यहाँ पे क्या है कि ये चीज अब क्या हो गया, कॉन्ट्राडिक्शन हो गया कि भैया अब तो आपका इनर्ट गैस भी स्टेबल नहीं है, वो भी कंपाउंड बना रहा है, तो फिर ये कैसे कहना उचित होगा कि हर एक atom inert gas configuration stable configuration प्राप्त करने के लिए ये काम करता है केमिकल बॉन्डिंग। तो यहाँ पे भी फेल हो गया आपका ऑक्टेट रूल, लेकिन बहुत यूजफुल है ऑक्टेट रूल, इसलिए पढ़ना है आज भी, ठीक है। तो ये चीज हो गया। फिर this theory doesn't account for the shape of molecule, ये तो मैंने शुरुआत में ही लिख दिया था। तो ये क्या होता है, शेप ऑफ मॉलिक्यूल भी एक्सप्लेन नहीं कर पाता है, ठीक है। शेप ऑफ मॉलिक्यूल के लिए फिर वेस्पर थ्योरी, बीबीटी थ्योरी आपको पढ़ना है। आगे एक एक करके बढ़ेंगे हम लोग। मतलब मैंने जो भी क्वेश्चन लिया है जैसे स्टार्टिंग से करते हुए लास्ट तक हम लोग पहुंच जाएंगे और हम लोगों का चैप्टर पूरा कवर हो जाएगा। ओके, इसी तरीके से मैं पढ़ाती हूँ आप लोगों को ताकि समझने में आसानी हो जाए। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है, mention the factor that influence the formation of ionic bond. Ionic bond बनने में कौन सा फैक्टर काम करता है, मतलब फेवर करता है। आप यही समझिएगा कि favour, influence the formation of ionic bond का मतलब फेवर करता है, कौन सा कंडीशन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, फॉर्मेशन क्या क्या काम करता है, लो आयोनाइजेशन एनर्जी। तो सबसे पहले जान लो कि आयोनाइजेशन एनर्जी का मतलब होता है, रिसेंटली मैंने आपको पढ़ा रखा है ये कि amount of energy required to remove electron from isolated gaseous metal, ठीक है। तो उस, उस अमाउंट ऑफ एनर्जी को कहते हैं आयोनाइजेशन एनर्जी। तो लो आयोनाइजेशन एनर्जी होना चाहिए, यानी कि कम खर्च में इलेक्ट्रॉन रिमूव होने वाला होना चाहिए, तो आयोनिक बॉन्ड को फेवर करेगा, ठीक है। Elements with low ionization energy और इंथैल्पी भी बोलते हैं इसे, have greater tendency to form ionic bond. उसी तरह से हाई इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी, अब इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी क्या होता है, amount of energy release when we added electron to a non metals, ठीक है। तो high negative value of electron gain enthalpy favours ionic bond. तो देखिए लो आयोनाइजेशन एनर्जी फेवर करता है, high electron gain enthalpy favour करता है, और उसके बाद बारी आती है लैटिस एनर्जी की। तो ये लैटिस एनर्जी क्या होता है, जब आपने कटायन बना लिया, जैसे मेटल को मेटल प्लस आयन में कन्वर्ट कर लिया और आपने नॉन मेटल्स को माइनस आयन में कन्वर्ट कर लिया, तो अब ये दोनों एक दूसरे को अप्रोच करेगा, यानी एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा। प्लस आयन और माइनस आयन एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा और अट्रैक्शन के आफ्टर एमएक्स बनेगा। तो इसी में के दौरान जो एनर्जी रिलीज होगी ना, इन दोनों के अट्रैक्शन के कारण अट्रैक्शन होगा और कंपाउंड फॉर्मेशन होगा जिसमें एनर्जी रिलीज होगी, तो उसे कहते हैं लैटिस एनर्जी। यानी लैटिस के बनने में जो एनर्जी रिलीज हुआ वो लैटिस एनर्जी कहलाता है, इसे यू से शो किया जाता है, ठीक है। तो देखिए high lattice energy value favours ionic bond formation, ठीक है। ये हाई लैटिस वैल्यू होगा तो वो फेवर करेगा आयोनिक बॉन्ड फॉर्मेशन को। तो ये तीनों बातें आपको ध्यान में रखनी है और डिटेल में पढ़ना है, बहुत डिटेल में जाना है आपको। तो आप चैप्टर का प्लेलिस्ट खोलिए, उसमें जो जो आपको लगे कि हमको इस, मुझे इसका डिटेल जानना है, हो सकता है ये क्लास टेंथ के अंदर आपने पढ़ रखा होगा, इसलिए इसमें उतना ज़्यादा आपको परेशानी, परेशानी नहीं होगी, ठीक है। तो आपका हो जाएगा, ठीक है। इतना समझ गए कि lattice energy, electron gain enthalpy, थोड़ा थोड़ा तो मैं ब्रीफ करती ही जाऊंगी आपको, इसलिए कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है।
आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, define the dipole moment, give mathematical expression for dipole moment. Very very important है ये, तो ध्यान रखिएगा, ये है भी आपके सिलेबस के अंदर पढ़ने को, ठीक है। तो पहले डायपोल मोमेंट को डिफाइन कर लीजिए। हाँ, तो defined as the product of magnitude of charge and the distance between the centres of positive and negative charge, ठीक है। तो डायपोल मोमेंट को इससे दिखाते हैं म्यू से, ठीक है। कुछ लोग कैपिटल एम से भी दिखाते हैं, लेकिन यही सही है, इसी से दिखाइएगा, ठीक है। तो charge Q into distance of separation, distance of separation किसमें, पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज में, उसे आर से दिखाइए आप, चाहे तो आप डी से भी दिखा सकते हैं, कहीं कहीं पे आपको डी लिखा हुआ भी दिखेगा तो घबरा नहीं जाइएगा, ये आर रेडियस नहीं है बच्चों, ये डिस्टेंस के लिए यूज किया है, आप डी चाहे डी लिख लें, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है उससे, डिस्टेंस है। आर बच्चों को जनरली आर रेडियस समझ में आता है, नहीं है आर रेडियस नहीं है, डी, डी यहाँ डायमीटर नहीं है, डिस्टेंस है, डिस्टेंस पॉजिटिव और निगेटिव, पॉजिटिव और निगेटिव के बीच का डिस्टेंस, ओके, समझ गए। तो mu equals to Q into R, ठीक है। तो देखिए इसका यूनिट डिबाई होता है, डायपोल मोमेंट का यूनिट क्या होता है, डिबाई होता है। और सिग्निफिकेंस, सिग्निफिकेंस इसका सुनिए क्या है, तो देखिए फायदा इसका है predict nature of molecules, molecules with specific dipole moment are polar and those of zero dipole moment are non polar. एकदम रट लीजिए आज के डेट में दिमाग में कि सिग्निफिकेंस नंबर फर्स्ट है कि आपका जो डायपोल मोमेंट है वो नेचर ऑफ मॉलिक्यूल बता देता है। मीन्स कि अगर किसी मॉलिक्यूल का डायपोल मोमेंट का कुछ भी वैल्यू है तो वो पोलर है, अगर वैल्यू जीरो है तो वो नॉन पोलर है। बात आ गई समझ में कि अगर डायपोल मोमेंट का वैल्यू जीरो आ गया तो वो नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, लेकिन अगर कुछ भी वैल्यू दे दिया, सिग्निफिकेंस वैल्यू दे दिया तो वो पोलर हो जाएगा। और घबराने की बात नहीं, आपकी सुनीता मैम तुरंत इसके जस्ट बाद जो एग्जाम्पल हो, सॉरी क्वेश्चन होगा वो इसी से रिलेटेड मैं देती हूँ। मैंने कभी भी बच्चों आप लोगों को इधर उधर नहीं किया है कि अभी यहाँ पे कुछ पढ़ा दिया उधर कुछ पढ़ा दिया, नहीं, ऐसा नहीं करती हूँ मैं। हम, मुझे पता है बच्चे को क्या क्या मतलब, मतलब अब आप ये समझ लो कि मैं ये समझती हूँ कि आपके दिमाग में कब कब क्या क्या प्रश्न उठ सकता है। मुझे मालूम है जब ये समझाऊंगी तो आपको लगेगा कि अरे ये कैसे यूज होगा, तो जस्ट इसके बाद के क्वेश्चन में इसका यूज भी आपको समझा दूंगी। ओके क्लियर। चलिए, और दूसरा नंबर सिग्निफिकेंस है determination of shape of molecules. Shape of molecules के भी पता लगाने में ये आपका हेल्प करेगा। कैसे करेगा वो क्वेश्चंस के माध्यम से हम लोग समझेंगे। तो यहाँ पे एक चीज मैंने ऐड नहीं किया है, आप ऐड कर लो कि जैसे देखो डायपोल मोमेंट के लिए ना एक ऐसे जैसे पॉजिटिव से जैसे मान लो कि एच और सी एल है, ठीक है, तो चूंकि इलेक्ट्रोनिगेटिव है तो इसकी तरफ खींचता है इलेक्ट्रॉन, और डायपोल मोमेंट के लिए ऐसे कट मार्क लगाया जाता है इसके टेल पे कट मार्क लगने का मतलब है कि आपने डायपोल मोमेंट बता रहे हैं। ये पार्शियल पॉजिटिव होता है, ये पार्शियल निगेटिव होता है। तो चूंकि आप कैसे डायपोल मोमेंट शो कर रहे हैं इस तरीके से, तो आप क्या बोलेंगे कि डायपोल मोमेंट कैसा, कैसा क्वांटिटी हुआ, वेक्टर या स्केलर। तो पूछ सकता है आपके एमसीक्यूज में, हाँ, कि dipole moment is a, is a vector, scalar, none of these, जो भी इस टाइप से मिक्स मैच करके देगा। तो क्या हो गया, ये कैसा हो गया, वेक्टर हो गया, क्योंकि इसके पास मैग्नीट्यूड भी है और डायरेक्शन भी है। और स्केलर किसको कहते हैं, जिसके पास मैग्नीट्यूड तो होता है बट डायरेक्शन उसका डिफाइन नहीं होता। ये फिजिक्स के अंदर पढ़ते हैं ना, वेक्टर एंड स्केलर एंटिटीज या क्वांटिटीज, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज आपको जो मेंशन किया है, ये सब मतलब आपको लिख भी लेना है कॉपी पे, ठीक है, कि वेक्टर है ये, क्यों, क्योंकि इसके पास डायरेक्शन है और मैग्नीट्यूड भी है, ठीक है। अब चलिए, ये तो आपने देख ही लिया डायपोल मोमेंट का ये सिग्निफिकेंस भी आपने देखा, कुछ रहा तो नहीं गया इसमें, नहीं कुछ भी नहीं रहा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए है, explain why B F two molecules has zero dipole moment although the B F bonds are polar. ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। तो देखिए B F two is linear molecule, linear मतलब ऐसा होता है, ठीक है, एक ही लाइन में, ठीक है, हैविंग बॉन्ड एंगल 180 डिग्री, ठीक है। B E H bond is polar due to difference in their electronegativity. तो जैसे B E, B E H bond जो होता है वो पोलर है, जैसे पर्टिकुलरली ये बॉन्ड जो है वो पोलर है, लेकिन ये ओवरऑल मॉलिक्यूल आपका कैसा है, नॉन पोलर है। ओवरऑल मॉलिक्यूल क्या है, नॉन पोलर, लेकिन अगर पर्टिकुलरली पूछा जाए कि इस मॉलिक्यूल के अंदर बी ई और एफ, एफ के बीच जो बॉन्ड है, एफ, एफ है, एफ ओ एच लिख दिया, एफ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया कि ये पर्टिकुलर ये क्या कहलाएगा, पोलर, क्यों, क्योंकि इनके दोनों के बीच इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिफरेंस है। अब देखिए तो B F bond is polar due to difference in their electronegativity, but the bond polarity, polarities cancel each other, thus molecule has resultant dipole moment zero. तो आप क्या देख रहे हैं, चूंकि डायरेक्शनल है ये तो आपको पता ही है, तो यहाँ पे बी से एफ की ओर, क्योंकि एफ इलेक्ट्रोनिगेटिव है, इधर गया और ये इधर गया, तो ये इधर डायरेक्शन में गया, ये इधर डायरेक्शन में, दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में गया और एक दूसरे को कैंसिल कर देता है, जिसके कारण मोमेंटम क्या हो गया, जीरो हो गया, डायपोल मोमेंटम जीरो। तो अगर डायपोल मोमेंटम जीरो तो मॉलिक्यूल कैसा हो जाता है, नॉन पोलर हो जाता है। अगर कुछ भी वैल्यू देता तो वो क्या होता, पोलर हो जाता। बात आ गई समझ में आपके।
यहाँ पे दो क्वेश्चन आपने कर लिया कि ये हो सकता है कि ओवरऑल मॉलिक्यूल नॉन पोलर हो जाए, लेकिन उसके जो बॉन्ड हो, पर्टिकुलर बॉन्ड हो, वो पोलर हो सकते हैं, ये पॉसिबिलिटी भी होती है। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, सॉरी एट देखिए। देखिए यहाँ पे मैंने इस तरीके से मेंशन किया है। देखिए आप, मैं इसलिए हमेशा बोलती हूँ बच्चों की पूरी वीडियो देखिए, सिर्फ इसलिए नहीं कि वीडियो आप पूरी देखोगे तो कुछ ये नहीं, मतलब आप देखोगे तो आपका फायदा होगा। मान लो शुरुआत का क्वेश्चन आप देखते हो, पहला ही क्वेश्चन इजी लगा आपको तो आप सोचते हो कि भैया इस वीडियो में कोई खास दम नहीं है, लेकिन जब आप धीरे धीरे वीडियो में आगे स्किप करके भी तो देखो कि कहाँ पे क्या है, क्योंकि यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे जो क्वेश्चन बताऊंगी तो इसमें बता दूंगी कि इस एक क्वेश्चन से आप कितने कितने टाइप्स के क्वेश्चन अराइज होते हैं। तो देखिए यहाँ पे question number eight, why is dipole moment of C O two B F three C C L four is zero, यानी इन तीनों मॉलिक्यूल का डायपोल मोमेंट जीरो क्यों होता है। और इसी क्वेश्चन को ऐसे पूछा जाता है why they are non polar, तो चूंकि डायपोल मोमेंट जीरो हो जाएगा that's why they are non polar हो जाएंगे। और दूसरी क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन था आपके why B F three non polar, B F three non polar क्यों है, तो यहाँ है नहीं ये क्वेश्चन बी एफ थ्री, तो पर्टिकुलर भी पूछ सकता है नॉन पोलर क्यों है, इस तरीके से भी पूछ सकता है। और नॉन पोलर का पहचान है कि डायपोल मोमेंट जीरो होता है। तो यहाँ पे मैंने बना दिया है आपके लिए, because C O two, B F three and C C L four have symmetrical shapes and thus the dipoles gets cancelled and the net dipole moment is zero. सारा फिगर मैंने दिखा दिया है आपको कि यहाँ पे ये एक दूसरे को कैंसिल कर दे रहा है, ये ओ टू लिख दिया था मैंने, इसको काट कट मार दिया है, ठीक है। फिर देखिए बी एफ थ्री का शेप ऐसे हो रहा है, मतलब पॉजिटिव से इलेक्ट्रोनिगेटिव की ओर जाता है, ये हम सभी को पता है, डायपोल मोमेंट पढ़ा हमने अभी। तो पॉजिटिव से निगेटिव की ओर गया तो ये दोनों इधर गया और ये रिजल्टेंट ऊपर गया, तो एक दूसरे को कैंसिल कर दिया, जिसकी वजह से जीरो। यहाँ पे भी टेट्रा, ये टेट्राहेड्रल शेप होता है जिसके कारण एक दूसरे को कैंसिल कर देता है। मान लीजिए ऐसे बना लीजिए इसको, ऐसे जैसे ये बना लो ऐसे ऐसे, ठीक है, तो नहीं हो रहा है, ये ऐसे जाएगा, ये ऐसे जाएगा, तो ये एक दूसरे को कैंसिल कर दिया, ऊपर नीचे वाला ऊपर नीचे वाले को कैंसिल कर दिया, ठीक है। तो इस तरह से चूंकि मोमेंटम जीरो सिंस इतना zero, thus they are non polar. Clear, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो देखिए नॉन पोलर हो गया, क्यों हुआ ये समझ गए आप। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आइए। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है how many S यानी sigma and pi bond are there in molecule of C H two double bond C H C H double bond C H two. तो सबसे पहले आप एक चीज बता दूं आपको, सिग्मा और पाई बॉन्ड जो होता है ना, सिग्मा और पाई बॉन्ड जो होता है, सिग्मा को ऐसे भी दिखाते हैं, सिग्मा और पाई बॉन्ड एक तरह से कोवेलेंट बॉन्ड ही होता है, लेकिन जब दो एटम के बीच नंबर ऑफ बॉन्ड्स बनते हैं यानी मल्टीपल बॉन्ड बनते हैं तो उसमें एक ही मात्र सिग्मा हो सकता है, सिग्मा एक ही हो सकता है, पाई जो होते हैं वो बहुत दो एक से ज्यादा हो सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे ये मॉलिक्यूल जो आप देख रहे हैं, सिग्मा और पाई बॉन्ड आगे पढ़ाऊंगी आपको, तो डरने और घबराने की तो बात ही नहीं है। तो देखिए यहाँ पे आप देखो, आप लोग कैसे करोगे, यहाँ how many sigma and pi bond पूछा है ना, तो सिग्मा तो ढेर सारा है, इसको अगर नहीं आता है तो इसको पूरा तोड़ लीजिएगा, ठीक है। जैसे हाइड्रोजन दो ठो है तो दो हाइड्रोजन को ऐसे जोड़िए, डबल बॉन्ड सी, एक हाइड्रोजन ऐसे, फिर सी, फिर हाइड्रोजन, फिर डबल बॉन्ड सी एच एच, है ना, ऐसे। तो देखिए अब आपको बता रहे हैं कि यहाँ पे ये सिंगल बॉन्ड है तो सिग्मा, सिंगल बॉन्ड है तो सिग्मा, दो बॉन्ड है तो उसमें से एक सिग्मा, दूसरा पाई, यहाँ एक ही बॉन्ड है तो सिग्मा, ये भी सिग्मा, ये भी सिग्मा, दो बॉन्ड है तो एक सिग्मा एक पाई, फिर सिग्मा सिग्मा। तो टोटल, टोटल सिग्मा बॉन्ड कितना हो गया, सिग्मा बॉन्ड कितना हो गया, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ। और पाई बॉन्ड कितना हो गया हमारा, पाई बॉन्ड एक, और यहाँ पे एक होगा दो, तो दो पाई बॉन्ड दो। समझ गए आप? यानी कि कभी भी मॉलिक्यूल दे देना आपको तो टोटल सिग्मा बॉन्ड पूछे तो जो भी जहां सिर्फ सिंगल बॉन्ड है तो वो सिर्फ सिग्मा ही होगा, लेकिन मल्टीपल बॉन्ड है तो उसमें एक सिग्मा होगा, बाकी पाई होगा। मान लीजिए कि ये ऐसे इसमें पूछ दे C H three C triple bond C C H three, इसमें पूछ दे तो इसमें आप कैसे बताओगे, तो यहाँ तीन बॉन्ड है ना, तो इसमें मात्र एक सिग्मा है, बाकी दोनों पाई है, ये समझ लिया आपने, ठीक है। एक सिग्मा है बाकी पाई है, तो कितना सिग्मा हो गया, ये तीन सिग्मा, एक चार सिग्मा, एक पांच सिग्मा, एक छह सिग्मा और फिर यहाँ तीन सिग्मा, तो नाइन सिग्मा हो गया। सिग्मा बॉन्ड कितना हो गया, फिर से नाइन हो गया, और पाई कितना हो गया, पाई बॉन्ड एक हो गया। समझ गए कैसे किया, ये सी एच थ्री था तो तीन बॉन्ड सिग्मा यहाँ से बनेगा, एक ये बना चार हो गया, एक यहाँ बना पांच हो गया, एक यहाँ बना छह हो गया, और ये तीन नौ हो गया। समझ गया, तो हो गया, ये समझ गया आप हर तरह से, इससे ज्यादा बनता ही नहीं है, चार बॉन्ड बनता ही नहीं है, अभी तक तो नहीं बना है, आगे बनेगा तो देखा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तीन ही बॉन्ड तक होता है, मैंने इसलिए दोनों दो तीनों बता दिया आपको, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन पे चलते हैं। तो देखिए जैसा मैंने आपको कहा था कि एच बॉन्डिंग पढ़ाऊंगी, आगे घबराना नहीं, तो देखिए लेके आई हूँ आपके लिए। तो एच बॉन्डिंग के लिए देखिए सबसे पहले डिफाइन करना है एच बॉन्डिंग को, what are the types of H bonding, which of them is stronger, ठीक है। तो it is, it is an attractive force which binds, अगर ये देखिए, देखिएगा बाइंड्स जब ज्यादा लिखना होता है ना तो थोड़ा सा ये हो जाता है हैंड राइटिंग में। It is attractive force which binds hydrogen atom of one molecule with electronegative atom F O और एन ऑफ अनदर मॉलिक्यूल। यानी कि देखिए हाइड्रोजन और इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम जिसमें कि एफ ओ और एन हो सकता है, उनके बीच में जो एक बाइंडिंग फोर्स काम करता है उसे एच बॉन्डिंग कहते हैं, जैसे यहाँ पे मैंने दिखा दिया है आपको। और ये हमेशा याद रखिएगा कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग में तीन से ज्यादा डॉट यूज नहीं करते हैं, तीन से ज्यादा डैश यूज नहीं किया जाता है, चार नहीं कीजिएगा, इसी जगह जहां भी आप देखना मैंने तीन ही किया है, ठीक है। तो एच बॉन्डिंग हो गया। अब देखिए टाइप्स ऑफ एच बॉन्डिंग दो तरह का होता है, इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग और इंट्रामॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग। तो इंटरमॉलिक्यूलर का मतलब हुआ कि ये बनेगा दो डिफरेंट और दो सेम मॉलिक्यूल के बीच में बनता चला जाएगा, ठीक है। तो उसी चीज को यहाँ लिख दिया, it is formed between two different molecule of same और डिफरेंट कंपाउंड, ठीक है। जैसे यहाँ पे दिखाया है कि वाटर वाटर में भी एच बॉन्डिंग बन रहा है और यहाँ अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल और वाटर के बीच में एच बॉन्डिंग बन रहा है। इसको आप आगे बढ़ा के ऐसे छोड़ दीजिए, ऐसे छोड़ दीजिए, ठीक है। तो ये इस तरीके से ये इंटरमॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग होता है। इंट्रामॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग का मतलब होता है it is formed when H atom is in between the two highly electronegative F और O, F O N atoms present within the molecules. एक ही मॉलिक्यूल में सब कुछ रहता है, जैसे एच भी और इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट भी। तो जैसे यहाँ देखिए नाइट्रोफिनॉल है, है ना, तो नाइट्रो लिखा आपने और यहाँ फिनॉल का एच आया तो ये एच हो गया और ये ओ हो गया नाइट्रो ग्रुप का, तो इन दोनों के बीच में बॉन्डिंग बन गया हाइड्रोजन, और इस पर्टिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग को इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहते हैं। तो चूंकि इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग जो होगा एक ही बनेगा ना, इसीलिए क्या होता है इंटरमोलिकुलर एच बॉन्डिंग, चूंकि number of intermolecular H bonding होता है इसलिए ये स्ट्रॉन्गर देन इससे होता है, ठीक है। इंट्रामोलिकुलर से ज्यादा स्ट्रॉन्ग कौन होता है, इंटरमोलिकुलर एच बॉन्डिंग, ठीक है। अब देखिए इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है यहाँ पे, आप भी इसको दिमाग में रखना, ऐसा क्वेश्चन कभी भी पूछे तो वही आंसर लिखना। NH3 has higher boiling point than PH3, give reason. NH3 और PH3 जो है एक ही ग्रुप का एलिमेंट है, नाइट्रोजन के जस्ट नीचे फास्फोरस आता है। तो बात बोल रहा है कि जैसे ग्रुप में हम लोग पढ़ते हैं तो जानते हैं कि जो एक एलिमेंट का जो नेचर होता है सबका सिमिलर होता है, बट यहाँ पे है कि NH3 higher boiling point रखता है देन PH3, वाई? तो in NH3 there is H bonding, there is H bonding, whereas in PH3, PH3, uh, no H bonding, ठीक है, एच बॉन्डिंग नहीं होता है। मतलब NH3 formed H bonding with water, इसीलिए बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा हो जाता है क्योंकि एच बॉन्डिंग को तोड़ने के लिए भी एनर्जी देना पड़ता है, एनर्जी देना पड़ता है, एनर्जी तो दीजिएगा तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगी, क्योंकि उसको जब ब्रेक करेगा एच बॉन्डिंग से तभी ना बॉइल करेगा। और PH3 में एच बॉन्डिंग एब्सेंट होता है इसलिए उसका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है। क्लियर, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पे। क्वेश्चन नंबर, uh, 12 है, define hybridization, state the hybrid orbital associated with B in BCl3 and C in C2H4। Okay clear. Question देखिए, हाइब्रिडाइजेशन किसे कहते हैं, तो इसे mixing of orbital, mixing of atomic orbital, जैसे सेम एनर्जी अप्रोक्सीमेटली सेम एनर्जी वाले एटॉमिक ऑर्बिटल मिक्स होते हैं तो एक नए ऑर्बिटल का निर्माण होता है जिसे हाइब्रिड ऑर्बिटल कहते हैं, और इस पूरा, पूरे प्रोसेस को हाइब्रिडाइजेशन कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने वही लिख दिया जो मैंने आपको अभी समझा दिया। Hybridization is defined as the process of intermixing of orbitals. इसमें वर्ड जो की है वो पकड़िएगा, intermixing of orbitals of slightly different energies, slightly different energies so as to redistribute their energies, resulting in the formation of new set of orbitals of equivalent energies and shape. मतलब सेम शेप का और सेम एनर्जी वाला बनता है तो उसे कहते हैं हाइब्रिड ऑर्बिटल। जैसे देखिए यहाँ पे hybrid, hybridization different different types के होते हैं। जैसे एसपी हाइब्रिडाइजेशन में क्या हुआ, एटॉमिक ऑर्बिटल एस और पी आपस में मिला, तो देखिए एस और पी, तो एस का मान लीजिए एनर्जी यहाँ है, पी का यहाँ है, तो दोनों आपस में मिलेगा तो दोनों मिक्स होके बनाएगा एसपी, जो कि इसके एवरेज में रहेगा, इस न इसके ऊपर, मतलब इससे नीचे, पी वाले से नीचे, एस वाले से ऊपर, एवरेज हो गया, बीच का हो गया, बीच का रास्ता हो गया, ठीक है। और एसपी एसपी जितना बनेगा ना सबका, अ, सेम शेप होगा और सेम एनर्जी होगा। तो यहाँ पे देखिए एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल बना, जैसे एग्जांपल BeCl2। तो एक चीज और यहाँ आप मेंशन कर सकते हैं, क्या इस, इस एसपी हाइब्रिडाइजेशन का शेप कैसा होता है, थोड़ा थोड़ा रफली याद रखिए, लीनियर, ठीक है, और बॉन्ड एंगल याद रखिए। बॉन्ड एंगल क्या होता है, बॉन्ड एंगल 180 डिग्री, ठीक है। उसी तरह से sp2 hybridisation में एक एस और दो पी मिलता है, पी ऑर्बिटल, तो sp2 बना। इसमें एग्जाम्पल BCl3 मैंने रखा हुआ है। और देखिए इसका जो शेप होगा आपको वो आप बोलेंगे, अ, ट्रायंग, ट्रायंगुलर होता है, इक्विलैटरल ट्रायंगल के जैसा होता है, इसीलिए सारा एंगल जो इसमें होता है ट्रायंगुलर, एंगुलर। और बॉन्ड एंगल जो होता है, बॉन्ड एंगल कितना होता है 120 डिग्री, ठीक है। उसी तरह से sp3 hybridisation होता है, तो एक एस और तीन पी मिल गया तो sp3 hybridisation बना, जैसे कि CH4 का बनेगा। इसका शेप जो होगा टेट्राहेड्रल होगा, टेट्राहेड्रल, टेट्राहेड्रल, और बॉन्ड एंगल कितना हो जाएगा आपका 109 डिग्री 28 मिनट, ठीक है। उसी तरह से आइए sp3d hybridisation में क्या होता है, एक एस तीन पी और एक डी आ जाएगा तो sp3d हो गया, PCl5 हो गया इसका एग्जाम्पल। अब देखिए इसमें जो है बच्चों, इसका शेप जहां तक अगर अभी मैं बता दूंगी आपको कि इसका स्क्वायर, स्क्वायर प्लेनर होता है या स्क्वायर पिरामिडल होता है और ट्रायंगुलर बाई पिरामिडल, तो दो शेप हो सकता है इस कंडीशन में sp3d में। अब ये डिपेंड करता है वेस्पर थ्योरी पर कि कौन सा इसके लिए सही शेप होगा। जैसे इसमें समझिए इस बात को, आप बच्चों को क्या होता है कि आप लोग को कहीं कुछ आप पढ़ लेते हैं, कहीं पे एक जगह लिख देता है कुछ, फिर आप कंफ्यूज हो जाते हैं। क्या है इसका शेप जो है ना, इसका शेप मान लीजिए हम, मैं बता रही हूँ आपको कि स्क्वायर पिरामिडल, स्क्वायर पिरामिडल। और एक चीज समझिए, एक और क्या हो गया, triangular bipyramidal, triangular bipyramidal. हाँ, अब समझिएगा इसको, स्क्वायर पिरामिडल का मतलब है कि मान लीजिए पी बीच में है, ऐसे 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 ऐसे, यहाँ क्लोरीन, यहाँ क्लोरीन, यहाँ क्लोरीन, यहाँ क्लोरीन, तो चार क्लोरीन बन गया, एक क्लोरीन ऐसे हो गया, पी सी एल फाइव बना, तो इसको बोलते हैं स्क्वायर, ये पिरामिडल, स्क्वायर पिरामिडल। आप ये जो ऐसे खड़ा देख रहे हो ना, आप इमेजिन करना ना कि ये जैसे फिगर जब आप थ्री डी में देखते हैं, मेरे पास भी अगर स्मार्ट, स्मार्ट बोर्ड कभी जीवन में आ गया तो आपको बताऊंगी, सिखाऊंगी, मुझे बहुत कुछ सिखाने का दिल है आपको बच्चों, लेकिन अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है स्मार्ट बोर्ड, लेकिन मैं आपके दिमाग को ही स्मार्ट बना दूंगी। आप यहाँ ध्यान से समझो, कोई ज़रूरी नहीं है कि स्मार्ट बोर्ड पर ही सभी बातें समझ में आती हैं। यहाँ पे समझोगे, ये इमेजिन करो कि ऐसे है ना, ये प्लेनर हो गया, ये प्लेन पे हो गया, और ये ऐसे समझो पी पे खड़ा है, ऐसे ऐसे देखो ऐसे खड़ा है पी पे, तो ये हो गया स्क्वायर और ये हो गया पिरामिडल। पिरामिड का नहीं देखते हो, मिस्र का पिरामिड ऐसे रहता है, नीचे से स्क्वायर रहता है, ऊपर आके ऐसे हो जाता है, वो स्क्वायर पिरामिडल, ठीक है। तो ये भी शेप हो सकता है इसका एस पी थ्री डी का। और ट्रायंगुलर बाई पिरामिडल जिसको बोला गया वो देखो ऐसा होता है, देखना ऐसा ऐसा, और इसको थोड़ा सा बड़ा बड़ा बनाओ ताकि मिल जाए आपस में, ठीक है। तो देखो यहाँ C L C L C L, एक ये पी यहाँ बीच में, और देखो ऐसे ऐसे हो सकता है कि नहीं, पांच क्लोरीन हुआ, C L C L C L, तीन दो पांच, तो ये जो आप देख रहे हैं ना बना हुआ, तो इसको बोलते हैं triangular bi, bipyramidal. Bipyramidal क्यों? क्योंकि दोनों तरफ से लाइन खींचा गया और ट्रायंगुलर है बाई पिरामिडल, समझ गए। इतना कॉन्सेप्ट देना जरूरी था आपको, इसलिए बता दिया, ठीक है। तो ये आप इसका शेप जो होगा ना, ये होगा या ये होगा, ये होगा, ये डिपेंड करेगा वेस्पर थ्योरी पे कि lone pair lone pair repulsion कम हो जाए, bond pair bond pair repulsion कम हो जाए, ये बात होती है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग बताते हैं, ठीक है। तो यहाँ आप जान लो कि पी सी एल फाइव का शेप होगा triangular bipyramidal, okay clear. फिर देखिए फाइव नंबर पे S P three D two hybridization होता है, तो इसमें एक एस तीन पी और टू डी ऑर्बिटल आया तो S P three D two हुआ। एस एफ सिक्स इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। तो देखिए तो इसका क्या शेप होता है, ऑक्टाहेड्रल होता है, ऑक्टाहेड्रल, ठीक है, ऑक्टाहेड्रल शेप होता है।
ओके, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं। तो ऑक्टाहेड्रल है। और आप पूछोगे कि बॉन्ड एंगल इसका नहीं बताया मैम आपने, तो इसका बॉन्ड एंगल अलग अलग होगा ना, एक जगह यहाँ पे 90 डिग्री होगा और इधर 120 डिग्री होगा, इसलिए इसको नहीं लिखा है, ठीक है, क्योंकि दो तरह का है ना, तो दो तरह का एंगल भी याद करना पड़ेगा आपको। तो ये शेप हो गया इसका ऑक्टाहेड्रल। तो इतना आपने ब्रीफ आपके दिमाग में तो घुस गया कि कितने तरह का हाइब्रिडाइजेशन है, कैसे कैसे काम करता है, ऑक्टाहेड्रल शेप का होता है, जिसमें कि एस एफ सिक्स एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये हो गया आपका हाइब्रिडाइजेशन। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने दिखाया है, हाँ देखिए, ये देखिए आपको बताने के लिए ये किया था, मैं भूल ना जाऊं आपको बताते वक्त, इसके लिए मैं ऐसे थोड़ा बहुत लिख के रख लेती हूँ। देखिए B C L C L, तो यहाँ पे बी सी एल थ्री का हाइब्रिडाइजेशन बता रहे हैं हम, तो कैसे बता रहे हैं, देखिए थ्री सिग्मा बॉन्ड, एक सिंगल एक सिंगल एक सिंगल, तो मैंने अभी आपको बोला कि सिंगल बॉन्ड है तो सिग्मा है। तो हाइब्रिडाइजेशन बताने के लिए ना बच्चों, फटाक से बताने के लिए एकदम क्विकली आपको देखना होता है कि कितने आ, कितने सिग्मा बॉन्ड हैं और लोन पेयर दोनों को लिया जाता है, पाई बॉन्ड को नहीं लिया जाता है। हाइब्रिडाइजेशन में क्या होता है, sigma bond plus lone pair होता है और काउंट करके आप हाइब्रिडाइजेशन बता सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे तीन सिग्मा था ना, तो तीन सिग्मा यानी कि एक एस और एक एस तो हो गया, एक पी एक पी, तो एस पी टू हुआ। अगर चार सिग्मा होता तो एक एस एक पी एक पी और एक और पी, तो चार ऑर्बिटल मिक्स हो गया, तो एस पी थ्री हो जाता, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन हो जाता। एस से ही स्टार्ट करना है, पी पे जाना है, फिर डी पे जाएगा, उठा पटक नहीं कीजिएगा, ठीक है। अभी हाँ यहाँ पे चलिए इसको देखिए, हाँ ये देखिए, अब इसको देख लीजिए, इसमें क्या हाइब्रिडाइजेशन आप बताएंगे। तो देखिए मैंने अभी आपको बताया है कि जहां सिंगल है वो सिग्मा और जो दो है वहां एक पाई, ठीक है। तो सिग्मा ये देखिए, एक सिग्मा दो सिग्मा तीन सिग्मा, तो तीन सिग्मा तीन सिग्मा तो कैसा एस पी टू, तो ये हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू, तो इसका भी एस पी टू, समझे। अब मान लीजिए ट्रिपल बॉन्ड वाला एक ले लो ऐसे ऐसे, तो देखो यहाँ पे इस कार्बन के लिए देखेंगे सेंट्रल एटम का ही हाइब्रिडाइजेशन देखा जाता है, ठीक है। तो हाइब्रिडाइजेशन सेंट्रल एटम का देखेंगे तो यहाँ पे ये सिग्मा और इसमें एक ही सिग्मा ना हो सकता है, बाकी दो तो पाई होगा, तो दो ही सिग्मा ना हुआ, two sigma bond, two sigma bond, है ना। अभी घबराइएगा नहीं, और भी बहुत सारे क्वेश्चंस बताऊंगी, तो हाइब्रिडाइजेशन का वहां इस्तेमाल है तो और बताएंगे, वाटर का भी बताएंगे, तो उस तरह से देख लीजिएगा। सिग्मा बॉन्ड है यहाँ पे दो, तो दो सिग्मा बॉन्ड का मतलब एक एस और एक पी, तो कितना हो गया एस पी, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन एस पी, तो इसका भी एस पी। क्लियर। अब आप हाइब्रिडाइजेशन पूरी तरह से समझ गए। बस आज के डेट में आपको क्या याद करना है, सिग्मा बॉन्ड है, सिग्मा बॉन्ड तो सिर्फ सिग्मा बॉन्ड, अगर लोन पेयर है तो sigma plus lone pair, lone pair को पेयर में लिया जाता है, अगर दो इलेक्ट्रॉन तो उसको एक पेयर बोलते हैं, तो एक ही लिया जाता है, ठीक है।
पाई बॉन्ड को इंक्लूड नहीं करते हैं, पाई बॉन्ड को इंक्लूड हाइब्रिडाइजेशन में नहीं करते हैं। क्लियर? नाउ आगे बढ़िए। ये सारा मैंने हाइब्रिडाइजेशन वगैरह ये सब आपको एकदम पर्टिकुलर वीडियो बनाया है ChemicalBonding में, बहुत डिटेल में आपको उसको लिखवा भी दिया है, समझा भी दिया है। अगर आपको ज्यादा समझना है तो वहां भी जाके समझ सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 13 है, हाउ इज वीबीटी यानी valence bond theory different from Lewis concept. तो देखो, in Lewis concept bond formation is explained in term of sharing of electron pairs and octet rule, whereas in VBT bond formation is described in term of hybridization and overlap of orbital. समझ गए? इसमें कुछ भी समझाने का नीड नहीं है क्योंकि सब कुछ आपको पीछे समझा रखा है, सिर्फ यहाँ पे इस फॉर्म में लिख, लिखना था आपको। वीबीटी हाइब्रिडाइजेशन पे काम करता है और ओवरलैपिंग ऑफ ऑर्बिटल पे काम करता है, जबकि लेविस लेविस कॉन्सेप्ट जो है वो काम करता है ऑक्टेट पे, ठीक है, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन पेयर और ऑक्टेट पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए क्या है, S orbital does not show any preference for direction Y. S orbital does not show any preference for direction because it is spherical symmetrical, spherically symmetrical, गोल होता है शेप आपके एस ऑर्बिटल का। शेप ऑफ ऑर्बिटल पढ़ा है ना आपको एटॉमिक स्ट्रक्चर के अंदर, तो गोल होता है जिसके कारण इसके लिए डायरेक्शन का कोई लोचा नहीं है, कहीं से भी ओवरलैप कर सकता है। यही था क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए आपका है, वाई एस बॉन्ड यानी सिग्मा बॉन्ड, एस नहीं तो ऐसे लिखो ना सिग्मा बॉन्ड, ठीक है। Why sigma bond stronger than pi bond, तो सिग्मा बॉन्ड जो होता है बनता है हेड ऑन ओवरलैपिंग से, एक्सियल ओवरलैपिंग से, तो ज्यादा से ज्यादा ओवरलैपिंग हो जाता है जिसकी कार, जिसके कारण ये बॉन्ड स्टेबल होता है, स्ट्रॉन्गर होता है। जबकि pi bond above the plane और बिलो द प्लेन में होता है, यानी कि वो एक्सियली ओवरलैप नहीं करता है, लेटरल ओवरलैपिंग होता है, जिसके कारण वो वीक होता है। उसी चीज को यहाँ पे लिखा है, this type of covalent bond is formed by the by the end to end, end to end और head on hand on overlapping bonding orbital along the internuclear axis. This is called as head on overlap or axial overlap, and due to this it is a stronger bond. Type of sigma bond हो सकता है क्या, एस एस ओवरलैप से बनेगा तो एस एस ओवरलैपिंग हो सकता है, तो ये हो गया, और एस एस ओवरलैप करेगा तो सिग्मा बॉन्ड ही बनेगा, दूसरा कुछ नहीं बनेगा। एस और पी जब ऐसे हेड ऑन ओवरलैपिंग करेगा, एस और पी हेड ऑन ओवरलैपिंग का मतलब होता है सिर से सिर का टकराना, ठीक है, तो ये क्या हो गया, इस तरीके से ओवरलैप करेगा तो ये बनेगा एस पी बॉन्ड, ठीक है, एस पी बॉन्ड। और पी पी बॉन्ड भी सिग्मा बॉन्ड बना सकता है, कैसे, जब पी आपका एक्सियल है, ये ऐसे ऐसे सेम एक्सिस में पी पी हो तो हेड ऑन ओवरलैपिंग पॉसिबल है। जब सेम एक्सिस में यानी ये पी एक्स हो तो ये भी पी एक्स होगा, तो ये अपने में ओवरलैप करेगा हेड ऑन ओवरलैपिंग और बना लेगा पी पी। तो एस एस, एस पी और पी पी ओवरलैप से सिग्मा बॉन्ड बन सकता है।
जबकि पाई बॉन्ड जो बनता है ना वो साइड वाइज ओवरलैपिंग या उसको लैटरल ओवरलैपिंग भी कहा जाता है। तो चूंकि साइड वाइज ओवरलैपिंग से बनता है तो देखिए ये साइड वाइज ओवरलैपिंग क्यों हुआ, ये ऐसे है, है तो एक ही तरह का, ये भी अगर पी वाई है तो ये पी वाई ही है, लेकिन पॉसिबल ही नहीं है कि हेड ऑन ओवरलैपिंग हो पाएगा। देख रहे हैं आप, हेड हेड मिलेगा ही नहीं, तो ये ऐसे ओवरलैप करेगा नीचे ऊपर और ये नीचे ओवरलैप करेगा, तो आधा क्या होता है ऐसे रहता है और ऐसे करके ये अबव द प्लेन और बिलो द प्लेन हो जाता है, जिसके कारण आपका क्लाउडनेस ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ जाता है ना, डिस्ट्रीब्यूट हो गया, ऊपर चला गया आधा नीचे चला गया, जिसकी वजह से ये weaker bond than sigma bond होता है। जबकि सिग्मा बॉन्ड का क्या हो रहा है, एक ही जगह पे रहता है क्योंकि हेड ऑन ओवरलैपिंग होता है। तो इस तरीके से आपने क्या देखा, ये पीपी ओवरलैपिंग है, तो पीपी अगर एक्सियली हेड ऑन मतलब एक्सियली ओवरलैप किया तो आपका पीपी बॉन्ड हो गया, अगर आपका, हम्म, ये आपका साइड वाइज ओवरलैपिंग है किया साइड वाइज तो वो बन गया पाई बॉन्ड। समझ गए आप क्यों, क्यों स्ट्रॉन्गर और वीकर होता है ये भी समझ गए आप, क्योंकि extent of overlapping in, uh, sigma bond greater होता है देन पाई बॉन्ड, इसलिए स्ट्रॉन्गर होता है सिग्मा और वीक होता है पाई। ओके, आगे बढ़िए। क्वेश्चन नंबर 16 है हमारा, write the Lewis dot structure of nitrate ion. ठीक है, एनओ टू माइनस आयन को नाइट्रेट आयन बोलते हैं। देखिए जब Lewis dot Structure आपको बनाना होता है तो सबसे पहला काम क्या करना होता है कि टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन निकालिए नाइट्रोजन का, फिर ऑक्सीजन का भी निकालेंगे। ठीक है, यानी कि जब भी, भी दिया रहे तो पहले सेंट्रल एटम का निकाल लीजिए, फिर उसके अगल बगल का भी निकाल लीजिए। ठीक है, तो total number of valence electron in atom कितना हो गया, तो देखिए हम यहाँ पे आप समझ लीजिए कि जब आप कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं ना किसी भी एलिमेंट का, तो कॉन्फ़िगरेशन लिखने के बाद जो सबसे आउटर मोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन होता है that is your valence electron. तो यहाँ देखिए आउटर मोस्ट सेल टू भी, ये, ये भी टू है, ये भी टू ही है ना, तो सेम है, इसीलिए इसमें जितने भी इलेक्ट्रॉन है सबके सब वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए। समझ गए अब आप कैसे बनाना है आपको, जिसका भी लिखोगे ना, जैसे अभी देखो यहाँ फिर बताती हूँ, नंबर ऑक्सीजन का देख लो, तो एक ऑक्सीजन का कॉन्फ़िगरेशन क्या हो गया, one S two, two S two, two, two P four, क्योंकि आठ इलेक्ट्रॉन होता है, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना, छः होगा, क्योंकि ये, ये ओवरऑल आउटर मोस्ट सेल है, क्या कि टू टू है, सिर्फ ऑर्बिटल का फर्क है, तो सेल तो टू ही है, तो ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गया, तो छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन और एक के पास छह तो दो के पास बारह, दो दूनी छह दूनी बारह। अब टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना हो गया, तो पाँच और बारह। और कहोगे कि एक कहाँ से ऐड कर दिए आप, तो यहाँ देखो इसका क्या है, एनओ टू माइनस है, माइनस का मतलब होता है आपने इलेक्ट्रॉन लिया, प्लस होता तो आप एक इलेक्ट्रॉन बाहर भगा देते, लेकिन माइनस है यानी कि एक इलेक्ट्रॉन, चूंकि एक ही माइनस है तो एक इलेक्ट्रॉन, दो माइनस होता तो दो इलेक्ट्रॉन ऐड कर देते। तो ये जो इलेक्ट्रॉन है ना, ये लिखना होगा आपको It is for one negative ion, ठीक है। एक निगेटिव चार्ज जो है, निगेटिव आयन नहीं लिखो, चार्ज लिखो, निगेटिव चार्ज, ठीक है। तो निगेटिव चार्ज के लिए ये आपने लिखा, तो टोटल आपके पास इलेक्ट्रॉन आप कितना, अठारह हो गया। टोटल इलेक्ट्रॉन आपके पास कितना हो गया, अठारह। इसी अठारह इलेक्ट्रॉन को डिस्ट्रीब्यूट करना होता है हम लोगों को। तो स्केलेटन बना लिया हमने ऐसे, देखो अब आओ ऑक्टेट कंप्लीट करने पर, इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन पांच है तो हम लोग पांच इलेक्ट्रॉन लिखेंगे, ठीक है, पांच इलेक्ट्रॉन लिख दिया। ऑक्सीजन अभी भी मेरे पास पांच निकाला है तो तेरह इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है, तेरह इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है, क्योंकि टोटल इलेक्ट्रॉन अठारह ही आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है, अठारह, तो जिसमें से आपने पांच डिस्ट्रीब्यूट कर लिया तो अठारह है तो पांच निकाल दिया तो तेरह बचा ना, ठीक है। तो यहाँ देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, तो आपने क्या किया, छः इलेक्ट्रॉन बांट दिया तो तेरह में से छः डाल दिया, अभी भी आपके पास सात बचा है, तो दो दो चार पाँच छः सात कर लिया, ठीक है। अब देखिए ऐसा ओवरलैपिंग हो जाए ऐसा, तो क्या होगा, इस ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट दो दो चार दो छः दो आठ, ठीक है। और उसके बाद अगर ऐसा ओवरलैपिंग होता है तो इस ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट क्यों, क्योंकि दो दो चार दो छः एक सात एक आठ, ठीक है। और इसके बाद ओवरऑल ऐसा ओवरलैपिंग दिखा दिया जाए ऐसा, तो देखिए नाइट्रोजन का भी ऑक्टेट कंप्लीट दो दो चार दो छः दो आठ, ठीक है। समझ में आई बात। तो ओवरऑल बन के क्या रेडी हुआ, देखिए लोन पेयर तो रह गया इसके पास, नाइट्रोजन के पास एक, एक इससे एक बॉन्ड, दो इलेक्ट्रॉन से एक बॉन्ड, दो इलेक्ट्रॉन से एक बॉन्ड, उसके बाद जो इलेक्ट्रॉन है वो शो कीजिए, ठीक है, जो बचा हुआ है लोन पेयर, ठीक है, यहाँ एक से बॉन्ड, फिर ये, और इसका जो भी बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया उसको लिखिए, और ये जो निगेटिव चार्ज है वो ओवरऑल दिखा दीजिए, क्योंकि फॉर्मल चार्ज को ओवरऑल करके ही दिखाया जाता है। तो NO2 समझ गए आप कैसे बनाया मैंने इसे। मैंने पूरी कोशिश की है कि अगर आप Lewis dot Structure का वीडियो नहीं भी देखते हैं तो काम हो जाएगा आपका, लेकिन देख लीजिएगा तो पुख्ता हो जाएगा आपका ज्ञान, ठीक है। तो इस यहाँ पे तो मान लो एक क्वेश्चन था, मैंने एक क्वेश्चन बताया, अब H two S O four का बैठा बता, बता नहीं रही हूँ यहाँ पे, है ना, तो वो वाला वहाँ है, वहाँ भी देख सकते हो आप लोग। हाँ, तो समझ गए आप लोग। पॉजिटिव रहता तो ओवरऑल पॉजिटिव डाल देते, बस आपको करना कुछ नहीं है, बस टोटल इलेक्ट्रॉन निकाल लेना, उसी इलेक्ट्रॉन को डिस्ट्रीब्यूट करना है।
और ऑक्टेट भी कंप्लीट करना है, सबका ध्यान देते हुए करना है कि ऑक्टेट भी कंप्लीट हो जाना चाहिए। क्लियर? चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए आपके सामने है। In both water and diethyl ether the central atom is O atom यानी oxygen atom has the same hybridization, then why do they have different bond angles, which one has greater bond angle. ठीक है, तो कह रहा है कि डाई इथाइल ईथर और वाटर में ऑक्सीजन सेंटर में है, ठीक है, ऑक्सीजन हमारा सेंटर में है और उसके बाद क्या कहता है, और सेम हाइब्रिडाइजेशन भी है, उसके बावजूद डिफरेंट इन डिफरेंट दिखाता है एंगल में, क्यों और किसका एंगल ज़्यादा होगा। ठीक है, तो सबसे पहले जान लीजिए कि यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन सेम कैसे हुआ, मैंने पीछे कहा था आपको बताऊंगी। एक सिग्मा बाउंड, दो सिग्मा बाउंड और दो लोन पेयर, तो two sigma plus two lone pair, total four, total four, तो क्या हो गया, एक एस और तीन पी, बताया था अभी डिटेल में अभी, तो एस पी थ्री, तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गया इसका ऑक्सीजन का एस पी थ्री, यहाँ भी एस पी थ्री, ऑक्सीजन का hybridization S P three, tetrahedral shape होना चाहिए था लेकिन नहीं होता है, वो क्यों नहीं होता है वो वेस्पर थ्योरी में बताया जाता है आपको। ठीक है, अब यहाँ देखिए, हाँ, both water and diethyl ether have the central atom O in S P three hybrid state with two lone pair of electrons on O. कैसे हुआ एस पी थ्री, ये भी बता दिया आपको। ठीक है, but due to the greater repulsion between two ethyl C two H five group in diethyl ether than between two H atom in H two O result in a greater bond angle एक सौ दस degree in diethyl ether और ether than one hundred four point five degree in that of water. समझ जाइए इसमें क्या लिखा गया कि ये जो हाइड्रोजन एटम था ये चूंकि छोटा-छोटा है इसलिए ये दोनों आपस में रिपल्सन नहीं करता है उतना, आपस में इन दोनों का रिपल्सन कम है, तो ये लोन पेयर लोन पेयर ऊपर की ओर दिखाया जा रहा है आपको, तो ये जो बॉन्ड एंगल होता है ना वो घट जाता है। हाइड्रोजन चूंकि साइज में भी छोटा है तो रिपल्सन हुआ नहीं, तो ये ऐसे समझे कि बैलून की तरह ये ऊपर की ओर उठ रहा है, ये नीचे की ओर झुक रहा है, जिसकी वजह से इसका शेप भी बेंट हो जाता है। क्वेश्चन भी आता है कि वाटर मॉल, वाटर का शेप बेंट क्यों होता है, टेट्राहेड्रल क्यों नहीं होता है। तो टेट्राहेड्रल होने के लिए लोन पेयर नहीं होना चाहिए, लोन पेयर है इसमें ना, जिसके कारण lone pair lone pair repulsion को घटाने के लिए दोनों एक दूसरे से दूर होता है, जिसकी वजह से भागेगा ऊपर, तो ये वाला चीज नीचे की ओर बेंट होता है, तो यहाँ पे बॉन्ड एंगल घट जाएगा। जबकि इसी तरह का हाइब्रिडाइजेशन यहाँ है, तो यहाँ आप देख रहे हैं कि ये सी टू एच फाइव है, ये सी टू एच फाइव है जो कि बल्कि ग्रुप है, जो कि बड़ा ग्रुप है, तो दोनों आपस में टकराने के कंडीशन में आएगा, जिसके कारण ये दोनों एक दूसरे को रिपेल करेगा, और रिपेल करेगा तो एक इधर भागेगा, एक इधर भागेगा, और बॉन्ड एंगल बड़ा हो जाएगा। आगे बात समझ में?
यहाँ वो रिपल्सन था ही नहीं, लोन पेयर ऊपर जा रहा था तो ये अपना नीचे की ओर बॉन्ड एंगल घटा लिया, क्योंकि इसका शेप में सॉरी साइज में कोई बड़ा बात नहीं था। लेकिन इन लोगों का खासियत क्या है कि जब ये ऊपर जाएगा तो ये दोनों आपस में रिपेल करेगा, क्योंकि सेम है और बल्कि ग्रुप है, एक दूसरे को रिपल्सन करेगा और बॉन्ड एंगल बड़ा हो जाएगा। कॉन्सेप्ट आप समझ गए, ठीक है, लिखा हुआ आपके पास यहाँ पे है, इसी तरीके से लिखिएगा और इस तरह से फिगर भी बनाइएगा, बहुत ज़रूरी होता है एग्जामिनेशन में मार्क्स लाने के लिए, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 17। आप चलिए 18 पे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 18 है, what do you understand by bond pair and lone pair. मैंने जब ये क्वेश्चन आपके लिए बनाया बॉन्ड पेयर लोन पेयर वाला, तो मुझे लगा कि नहीं, अब आप लोगों को बॉन्ड पेयर और लोन पेयर से भी परिचित करा देना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे है लोन पेयर क्या होता है, जो बॉन्ड में पार्टिसिपेट नहीं करता है तो उसे लोन पेयर या नॉन बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन कहते हैं। आज जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करता है उसे बोलते हैं बॉन्डेड पेयर इलेक्ट्रॉन। जैसे कि मान लीजिए वाटर मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन हाइड्रोजन जो बॉन्डिंग किया तो ये जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन आपका होगा, एक हाइड्रोजन का एक ऑक्सीजन का, एक हाइड्रोजन का एक ऑक्सीजन का, that is your bond pair electron. और इलेक्ट्रॉन जो ऑक्सीजन के पास बिना बॉन्डिंग का बच गया, that is your lone pair electron. Okay, clear, कोई दिक्कत नहीं। जो बॉन्डिंग नहीं किया लोन पेयर, जो बॉन्डिंग कर लिया bond pair. Okay, now question number 19 देखिए आप, write the important conditions required for the linear combination of atomic orbitals form molecular orbital. यानी ये बताने के लिए कह रहा है आपसे कि आपका जो एटॉमिक ऑर्बिटल कंबाइन करेगा उसका कंडीशन क्या होगा एमओटी बनाने के लिए, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाने के लिए, ठीक है। तो देखिए the combining atomic orbital should have comparable, comparable energies, यानी कहने का मतलब कि जो कंबाइनिंग एटॉमिक ऑर्बिटल होगा उनके एनर्जी का डिफरेंस बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, अप्रोक्सीमेटली सेम होना चाहिए, तभी एटॉमिक ऑर्बिटल ओवरलैप करेगा और मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाएगा, ठीक है। जैसे one s orbital of one atom can combine with one s atomic orbital of another atom, उसी तरह से two s can combine with two s, ठीक है। नेक्स्ट है the combining atomic orbital must have proper orientation. Combine होने के लिए प्रॉपर ओरिएंटेशन भी जरूरी है। मान लीजिए एक, एक एक्स एक्सिस पे है, कोई वाई एक्सिस पे होगा तो कैसे ओवरलैप करेगा। आप समझ लीजिए इस चीज को कि ओवरलैपिंग के लिए एक ही एक्सिस में होना जरूरी है। अब ये नहीं जरूरी है कि हेड ऑन और, अ, लेटरल ओवरलैपिंग की बात नहीं है। जैसे आपने देखा पीछे कि लेटरल ओवरलैपिंग के लिए भी एक एक्सिस में तो था ही ना, ये पी एक्स था तो ये पी वाई था, ठीक है, कब सॉरी पी वाई था तो पी वाई ही था। अगर आपने गलती से भी ऐसा ये ले लिया और इसको ऐसा ले लिया तो इस तरह से ओवरलैपिंग नहीं दिखाया जाता, यहाँ पे होगा ही नहीं, ओवरलैपिंग होगा ही नहीं, मतलब किसी तरह का बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं हुआ। इससे भी रिलेटेड एक क्वेश्चन होता है इस तरह से भी फिगर दिखा के, ठीक है। तो ये चीज है, समझ रहे हैं आप बात को।
तो combining atomic orbitals must have proper orientation, बस इतना ही आपको लिखना है, ठीक है। So that they are able to overlap, uh, to a considerable extent. और थर्ड नंबर पे है the extent of overlapping should be large. Overlapping का जो एक्सटेंट होना चाहिए वो लार्ज होना चाहिए, तब मतलब ये एमओ, एमओ के लिए, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के लिए, और इस थ्योरी का नाम है एमओटी, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी। बहुत बहुत यूजफुल थ्योरी है मॉडर्न केमिस्ट्री के अंदर, तो इसका बहुत बड़ा योगदान है, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। देखिए क्वेश्चन नंबर 20 है हमारा, define bonding and anti bonding molecular orbital. जैसे ही आपने एमओ पढ़ लिया कि उसके लिए क्या क्या कंडीशंस चाहिए था, तो दो तरह के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होते हैं, एक बॉन्डिंग एक एंटी बॉन्डिंग। तो देखिए एटॉमिक ऑर्बिटल के एडिशन से जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनता है उसे कहते हैं बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, उसे ऐसे दिखाया जाता है, ठीक है। उसी तरह से जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल फॉर्म्ड होते हैं सब्सट्रैक्शन ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल, वो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कहलाते हैं, और उसको इस, मतलब बॉन्डिंग वाले को स्टार लगा देते हैं तो वो एंटी बॉन्डिंग को डिनोट करता है, और ये सब्सट्रैक्शन ऑफ एटॉमिक ऑर्बिटल से बनता है, ठीक है। सब्सट्रैक्शन का मतलब है कि रिपल्सन से बनता है, ठीक है, तो इसका एनर्जी थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। तो देखिए इस तरह का फिगर बनता है एक, इसको एमओटी कहते हैं, है ना। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी के अंदर ये फिगर बनाया जाता है, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम है ये, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एटॉमिक ऑर्बिटल इधर और इधर जो दोनों बाजू देख रहे हैं आप, ये दोनों मॉलिक एटॉमिक ऑर्बिटल के लिए है। अब यही दोनों एटॉमिक ऑर्बिटल के पास देखिए सिंगली फील्ड होना चाहिए, अगर डबली फील्ड होगा तो वो बॉन्डिंग एमओ नहीं बनाएगा, ठीक है। यानी कि ये देखिए अगर इस पे भी दो इलेक्ट्रॉन हो और यहाँ एक ही इलेक्ट्रॉन हो तो ये थोड़ा ही ओवरलैप करेगा, क्योंकि कर ही नहीं सकता है ना, इसके पास तो भरा हुआ है पूरा, इसका पेट भरा हुआ है, खाएगा कहाँ से, नहीं खा पाएगा, ठीक है। तो इसलिए ये भी ध्यान रखिएगा कि वही ओवरलैप करेगा जिसके पास सिंगली फील्ड इलेक्ट्रॉन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एटॉमिक ऑर्बिटल, एटॉमिक ऑर्बिटल दोनों आपस में मर्ज किया, बना बॉन्डिंग ऑर्बिटल। तो एक ऑर्बिटल जो होगा उसका, उसकी एनर्जी जो होगी एटॉमिक ऑर्बिटल से कम होगी, तो उसे बोलते हैं बॉन्डिंग ऑर्बिटल, ठीक है। Bonding orbital lower energy than that of atomic orbital, ठीक है। एटॉमिक ऑर्बिटल और एटॉमिक ऑर्बिटल के मिक्सिंग से एक ऑर्बिटल बनेगा जिसका एनर्जी इससे ज़्यादा होगा, और ये दोनों ओवरऑल एनर्जी बराबर ही रहता है, एक, एक घट गया एक बढ़ गया, तो इसी के बराबर रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, anti bonding molecular orbital higher energy than that of atomic orbital. तो एनर्जी जिसकी ज़्यादा है ना वो स्टेबल कम होता है। तो ये भी ध्यान में रखिएगा कि एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल जो होता है लेस स्टेबल होता है ड्यू टू हायर एनर्जी, ठीक है।
than bonding molecular orbital. ये भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो चलिए ये चीज़ आपने देखा कैसे, हाँ ये हमेशा याद रखिएगा कि नीचे की तरफ जो होता है वो बॉन्डिंग ही होता है और जो ऊपर की तरफ बनाया जाता है वो एंटी बॉन्डिंग ही होता है। उसका रीजन है कि ये इसका एनर्जी ज़्यादा है और इसका एनर्जी कम है। बात आ रही समझ में बच्चों आप लोगों को, ठीक है। चलिए आप लोगों के ऊपर मैं छोड़ती <laughs> नहीं हूँ, जो मैंने आपसे कहा वो लिख भी दिया है यहाँ पे कि bonding molecular orbital has lower energy and hence greater stability than corresponding anti bonding molecular orbital. Clear? तो ये है कि कोशिश मेरी यही है कि आप लोग को मैं बोल दूंगी, मैंने तो पहले इस वीडियो में भी एक क्वेश्चन दिया था आपको, अभी तक किसी बच्चे ने उसका आंसर नहीं लिखा है, तो इस वजह से मैं चलो बता ही देती हूँ, चलो हो गया। तो चलिए मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कॉन्फ़िगरेशन होता है, ये लिख लीजिए अपनी कॉपी पे, नहीं कॉपी पे लिखना है एनसीईआरटी बुक में दे रखा है उससे कर लीजिए आप, ठीक है। From H two to N two, यानी दो हाइड्रोजन से फोर्टीन हाइड्रोजन तक, सॉरी दो इलेक्ट्रॉन से फोर्टीन इलेक्ट्रॉन तक का स्पेसीज का कॉन्फ़िगरेशन इस फॉर्म में लिखाता है। और ऑक्सीजन यानी कि ओ टू मतलब हो गया सोलह इलेक्ट्रॉन से अट्ठारह इलेक्ट्रॉन के स्पेसीज का इतना ऐसे लिखाता है। यही डिफरेंसेस देख लीजिए इन दोनों के बीच क्या है, थोड़ा सा का डिफरेंस है, ध्यान से देखिएगा दिख जाएगा आपको। और ये जो कॉन्फ़िगरेशन है इसी के जब आपका एमओटी के अकॉर्डिंग बनाना होता है, जब बॉन्ड ऑर्डर निकालना होता है, जब आपको आ, बताना होता है कि मैग्नेटिक है, पैरामैग्नेटिक है या डायामैग्नेटिक है, तो इसका इस्तेमाल करते हैं हम लोग, इसलिए ये आना चाहिए, ठीक है। तो दो इलेक्ट्रॉन से फोर्टीन इलेक्ट्रॉन के लिए ये लिखना और सोलह से अट्ठारह इलेक्ट्रॉन के लिए नीचे वाला लिखना। अगर एक ही में घुसेड़ दिया ना सारा कुछ तो सब हो जाएगा गड़बड़, ठीक है। तो ये यहाँ पे इसलिए जानबूझ के आपके लिए लिखा है ताकि आगे का जो क्वेश्चन है उसको इसी से बनाएंगे हम लोग, ठीक है। तो चलिए ट्वेंटी वन क्वेश्चन मैंने लिया है उसी तरह से, use molecular orbital theory to explain why B E two molecule does not exist. इसके जगह पे एच ई टू भी लिख के आया हुआ क्वेश्चन है सीबीएसई बोर्ड में, तो दोनों का एक ही आंसर है, एक ही तरीके से आपको लिखना होता है, ठीक है। तो देखिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ बी ई कितना हो गया, one S two two S two, क्योंकि चार इलेक्ट्रॉन होता है इसके पास। एम ओ टी यानी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कॉन्फ़िगरेशन आप लिखोगे बी ई टू का, क्योंकि मॉलिक्यूलर है, मॉलिक्यूल बनेगा तभी मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल होगा, ठीक है। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल के बी ई टू आपने बनाया, यानी बी ई टू बनने में एक बी दूसरा बी से मर्ज किया तब ना बी ई टू बना, तो चार प्लस चार आठ इलेक्ट्रॉन हो गया टोटल। आठ इलेक्ट्रॉन आपको बांटना है, आठ इलेक्ट्रॉन बांटना है आपको। तो आपने कॉन्फ़िगरेशन अभी जस्ट पढ़ा था, यहाँ तक तो दोनों का सेम ही रहता है, इसलिए कोई लोचा नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। यहाँ देख लो अभी है ना, यहाँ तक तो दोनों का सिमिलर ही है, यहाँ तक टू एस तक, बाकी उसके बाद थोड़ा सा का फर्क आता है, तो उसको अभी फर्क समझाऊंगी नहीं, उससे कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है। ऐसे तो मैंने एम ओ टी भी पढ़ाया है ना आपको, लेकिन आप इसको याद देख, ध्यान से देखना, समझ में आपके आ जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ पे हमने ऐसे कर लिया, लिखा देखिए one sigma one S two, sigma star one S two, sigma two S two, फिर sigma star two S two. ये जो दो देख रहे हैं ये इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन लिखा है मैंने, ठीक है, इलेक्ट्रॉन। तो देखिए जो इस बिना स्टार वाले में है वो बॉन्डिंग, जो स्टार वाले में है वो एंटी बॉन्डिंग हो गया। जस्ट अभी बताया था आपको एंटी बॉन्डिंग के लिए स्टार लगा दिया जाता है, ठीक है। तो बॉन्ड ऑर्डर इक्वल्स टू होता है half of N B minus N A, जहां एन बी क्या है नंबर ऑफ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन और एन ए क्या है number of anti bonding electrons. तो बॉन्ड ऑर्डर कितना हो गया इसका, हाफ फोर माइनस फोर, क्योंकि देखिए बॉन्डिंग और बॉन्डिंग में कितना है दो दो चार, और एंटी बॉन्डिंग में भी चार, तो चार माइनस चार जीरो हो गया। जिस चूंकि बॉन्ड ऑर्डर जीरो हो गया इसलिए B U two does not exist, exist ही नहीं करेगा। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और अराइज होता है, वो डिफाइन बॉन्ड ऑर्डर। तो आप बोल सकते हैं bond order defined as half of difference between the number of, number of bonding electron and number of anti bonding electron. उसका ये लिख दीजिएगा, ये लिख दीजिएगा, हो गया, समझ गए। तो ये पढ़ने का मतलब हो गया कि आप बॉन्ड ऑर्डर भी पढ़ चुके हैं, अपने से डेफिनेशन आप कर सकते हैं, half of difference between bonding electron and anti bonding electron, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज ध्यान रखिए, एन बी यानी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन अगर ग्रेटर देन एन ए है यानी एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन, तो molecule is stable. Bonding electron ज्यादा है एंटी बॉन्डिंग से तो मॉलिक्यूल स्टेबल होगा, और बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन अगर लेस है एंटी बॉन्डिंग से तो मॉलिक्यूल जो होगा अनस्टेबल होगा। तो ये अगर आपने याद कर लिया तो अगर क्वेश्चन कोई डाल के पूछेगा why it is unstable, why it is stable, तो आप नहीं बता सकते हो क्या? बता सकते हो ना, है ना। तो यही है। आ, उसके साथ ही आपके जैसे जस्ट नीचे का क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, ठीक है। तो एक एक चीज जो ये समझने में दिक्कत आए, जैसे ही आपको इसमें समझने में दिक्कत आएगा आपकी सुनीता मैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको बता देगी, ठीक है। अब देखिए क्या है क्वेश्चन, बहुत ये हाईलाइटेड है, स्टार लगाइए। Give reason why H two plus ion are more stable than H two minus though they have the same bond order. तो कह रहा है कि एच टू आयन जो है मोर स्टेबल है देन एच टू माइनस, जबकि इन दोनों का बॉन्ड ऑर्डर सेम ही है, बॉन्ड ऑर्डर सेम है। बॉन्ड ऑर्डर पर इसका खेल नहीं है, इसका खेल किस पे है बच्चों, इस पे, बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन और एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन पे। बॉन्ड ऑर्डर पे नहीं काम होगा, ये जिसको याद रहेगा वही बच्चा इसको बनाएगा। तो यहाँ देखिए एच टू माइनस बना होगा कैसे, एक एच और एक एच माइनस मिला होगा तो एच टू माइनस बना होगा। तो देखिए एक एच का वन एस वन हुआ और माइनस का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन आपने ले लिया, ठीक है। तो देखिए वन एस टू, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन पहले से था मेरे पास, एक इलेक्ट्रॉन ले लिया तो वन एस टू हो गया, तो तीन इलेक्ट्रॉन हो गया टोटल, तीन इलेक्ट्रॉन आपने बांट लिया।
हाँ, इसका जब मॉलिकुलर कॉन्फ़िगरेशन लिखा तो वो sigma one S two sigma star one S one, क्योंकि तीन ही इलेक्ट्रॉन ना बांटना है, इसमें दो भरेगा तब इसमें एक आया। उसके बाद देखिए एच टू प्लस कैसे बना होगा, एक एच और एक एच प्लस के कारण, तो एक एच के पास तो वन एस वन हुआ, लेकिन प्लस वाले के पास तो जीरो इलेक्ट्रॉन हो गया ना, क्योंकि उसने एक ही इलेक्ट्रॉन था, एक इलेक्ट्रॉन दे दिया किसी को तो खत्म हो गया, तो एक ही इलेक्ट्रॉन बचा इसके पास, तो ओवरऑल वन एस वन हुआ। इसका जब कॉन्फ़िगरेशन आपने लिखा तो क्या लिखा, sigma one S one, sigma one S one, ये क्या है, मॉलिकुलर ऑर्बिट कॉन्फ़िगरेशन है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन का आंसर इसी फॉर्म में कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको मार्क्स अच्छे से आए तो सिर्फ ऐसे ही खाली उठा के लिख मत दीजिएगा, ये सब दिखाइएगा तो टीचर समझते हैं कि आपने कॉन्सेप्ट से लिखा है, आपके समझ में आ रहा है बात, बात आई समझ में। तो यहाँ देखिए, in H two minus ion one electron is present in anti bonding orbital due to which destabilizing effect is more and thus the stability is less than that of H2 plus ion। क्योंकि H2 plus ion का सिर्फ बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है इसलिए ये स्टेबल है, जबकि इसमें एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है इसलिए ये थोड़ा सा उससे कम स्टेबल है। समझ गए आप, इसका यूटिलिटी आपने समझ लिया मेरे प्यारे बच्चों, समझ लिया ना। तो चलो आगे बढ़ जाते हैं थर्ड ट्वेंटी थ्री पे। अब यहाँ पे एक गलती हो गई है बच्चों, मैंने अभी जस्ट आपको 22 क्वेश्चन पढ़ाया और यहाँ फिर से 22 ही लिख दिया है मैंने, इसलिए उसके लिए कोई रोना धोना नहीं मचाना है, एक क्वेश्चन ज़्यादा हो जाएगा आपका और कुछ नहीं है। लिखते वक्त ध्यान नहीं रहा होगा मेरा, 20 22 हो गया बार बार, दो बार, मतलब इसमें मैं 25 क्वेश्चंस करवा रही हूँ तो यानी कि आपका 26 क्वेश्चंस होएगा, ठीक है, 26 होएगा, ठीक है, तो सुधार कर लेंगे उस बात पे। ओके चलिए, which one O two minus O two two minus may exhibit paramagnetism, ठीक है। तो चलिए O two, अब ये समझ रहे हैं आप कि O two minus कैसे बना होगा, एक O और एक O minus के मिलने से O two minus बना। तो पहले से आठ इलेक्ट्रॉन था, एक इलेक्ट्रॉन इसने लिया तो नौ हो गया, आठ नौ सत्रह हो गया, सत्रह इलेक्ट्रॉन को बांट दीजिए। और कॉन्फ़िगरेशन कौन सा लिखिएगा, जो बैक में पढ़ाया है आपने लिख लिया कॉपी पे, उसको देखिए, उससे लिखा। ओ टू टू माइनस यानी ओ माइनस ओ माइनस के मिलने से बना तो नौ, नौ इलेक्ट्रॉन हो गया, क्योंकि आठ होता है, एक ले लिया, आठ नौ हो गया तो नौ नौ अट्ठारह इलेक्ट्रॉन हो गया। कॉन्फ़िगरेशन आपने लिख दिया। अब यहाँ देखिए O two minus could exhibit paramagnetism because it contains one unpaired electron its molecular orbital configuration. क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप देख लीजिए कि ये एक, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इसके पास है, इसलिए ये पारामैग्नेटिक हो गया, जबकि इसके पास अनपेयर्ड नहीं है, इसलिए ये डायमैग्नेटिक हो गया, पारामैग्नेटिक नहीं रहा। ठीक है, आप समझ गए ना बात को। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है इसलिए पारामैग्नेटिक है। तो ऐसे क्वेश्चंस का आंसर करने के लिए भी ये काम करना पड़ेगा आपको बच्चों। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो पारामैग्नेटिक है, कुछ डायमैग्नेटिक पूछेगा तो ये वाला हो जाएगा।
डायमैग्नेटिक, तो सारा का सारा पेयर होगा तो diamagnetic. Clear. Question number 23 देखिए, बहुत important question, why N H three has highly dipole moment than N F three though both are pyramidal. यानी एन एच थ्री का डायपोल मोमेंट ज्यादा होता है एन एफ थ्री से, क्यों? क्यों जबकि पिरामिडल शेप का होता है। ये जब मैंने थ्योरी पढ़ाया था ना डायपोल मोमेंट का आपको, उस समय भी पढ़ाया था वहां पे, तो लेकिन ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इंपॉर्टेंट है, इसलिए यहाँ पे भी बता रही हूँ आपको। तो देखिए ये जो लिखा है वो आप पढ़ लेना, लिख लेना, ठीक है। समझ लीजिए यहाँ पे क्या है डायपोल मोमेंट, अभी जस्ट आपको पढ़ाया कि यहाँ देखिए अमोनिया है ये, तो आप देख रहे हैं एन और एच के बीच का बॉन्ड है, तो एन और एच के बीच में इलेक्ट्रोनिगेटिव कौन, नाइट्रोजन। तो ये हाई इलेक्ट्रॉन किधर शिफ्ट करता हुआ दिखेगा, नाइट्रोजन की ओर तरफ दिखेगा, दिखेगा ना, क्योंकि इलेक्ट्रोनिगेटिव नाइट्रोजन हो गया। तो आप देख रहे हैं कि इधर ऐसे ऐसे आ रहा है, एक रिजल्टेंट इधर की ओर जा रहा है, तो इसका क्या होगा, डायपोल मोमेंट एन एच थ्री का ज्यादा हो जाएगा इसकी अपेक्षा। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे एन और एफ है, तो एन एफ के बीच में एफ ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव देन एन है, तो ये जो डायपोल मोमेंट काम करेगा टूवर्ड्स एफ करेगा, तो ये तीन बॉन्ड जो आप देख रहे हैं एफ का इधर इधर जा रहा है पिरामिडल शेप होने के कारण, जबकि एक रिजल्टेंट ऊपर की ओर जा रहा है, तो कुछ ना कुछ वैल्यू को घटा देगा। ये क्या हो जाएगा, वैल्यू को घटा देगा, जबकि इसमें क्या है, एड ऑन हो जा रहा है, सब एक ही डायरेक्शन में जा रहा है, ऐड हो जा रहा है, तो ये बढ़ गया, और ये एक इस डायरेक्शन में जा रहा है, बाकी तीन इस डायरेक्शन में जा रहा है, जिसके कारण कुछ कुछ वैल्यू गिर जाता है, घट जाता है रिजल्टेंट वैल्यू। तो mu N H three greater than mu N F three हो गया। क्यों? क्योंकि ये बातें आपको जो यहाँ पे लिखाई गई हैं वो लिखिए, समझ लीजिए, जो समझाया है ना मैंने आपको वही यहाँ लिखा भी है बच्चों, ठीक है। तो चलिए, क्योंकि आप धीरे धीरे वीडियो की वीडियो का साइज बहुत बड़ा होता जा रहा है, तो ये सारी बातें आप पढ़ लेना, मैंने समझा दिया आपको। बस इसका खेल है मेरे प्यारे बच्चों, इसको ध्यान रखो, इसी का खेल है, इसी से तुम्हारा काम होगा और कुछ नहीं। ये एक तरफ है इसलिए रिजल्टेंट, ये दो, तो इसका गिर गया वैल्यू, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 है, why does H two O have bent structure. अभी जस्ट बोला था ना आपको कि बेंट स्ट्रक्चर होता है। In water molecule there are two bonding pair and two lone pair of electrons. The shape should have, root red pen लेने दो पहले। The shape should have been tetrahedral if there were all bond pair but two lone pair are present. Thus the shape is distorted to an angular shape because lone pair lone pair repulsion is more than lone pair bond pair repulsion. ठीक है, यानी ये बॉन्ड पेयर ये लोन पेयर, तो यहाँ पे lone pair lone pair repulsion जो है is more than lone pair bond pair होता है। क्योंकि लोन पेयर और बॉन्ड पेयर यहाँ है, ये एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होता है, इसके कारण होना चाहिए था इसका शेप कैसा, टेट्राहेड्रल। sp3 क्या कहता है कि टेट्राहेड्रल होना चाहिए, लेकिन इसका शेप बेंट हो जाता है। उसका रीजन क्या है कि lone pair lone pair lone pair भी अपने को रिपेल करता है और लोन पेयर बॉन्ड पेयर भी एक दूसरे को रिपेल करता है, जिसके कारण ये दोनों, ये सभी एक दूसरे से दूर दूर रहना चाहते हैं, जिसके कारण क्या होता है, शेप जो होता है डिस्टॉर्टेड हो जाता है, यानी कि बेंट हो जाता है। लोन ये दोनों रिपेल करेगा तो ये ऐसे भागेगा, चूंकि छोटा साइज है इसलिए इसको दिक्कत नहीं आने वाला है, अगर बिगर साइज होता तो फिर प्रॉब्लम आ जाती। तो इस तरीके से इसका बेंट शेप हो जाता है। ठीक है, समझ गए आप। इस तरह का तो क्वेश्चन पहले भी बता रखा था, इसलिए इसमें ज्यादा मेहनत नहीं लगा। क्वेश्चन नंबर 25 में देखिए, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। इन एच टू ओ, देखिए क्वेश्चन नंबर 25 है हमारा, in H two O, H two S, H two S E, H two T, the bond angle decreases although, though all of all have the same bent shape, why. तो देखिए इन सब का क्या है, सबका जो सेंट्रल एटम है सबका sp3 हाइब्रिडाइजेशन है, जिसमें से चा, जैसे चार ऑर्बिटल बनता है, चार में से दो जो है लोन पेयर इलेक्ट्रॉन रखता है और दो जो है बॉन्ड पेयर इलेक्ट्रॉन रखता है, तो expected value of bond angle इतना होता है, लेकिन ये एक्चुअली में देखने को ऐसा नहीं होता है। जैसे जैसे आप वाटर से आगे की ओर बढ़ते हैं वैसे वैसे बॉन्ड एंगल डिक्रीज करता है। ये क्यों होता है, तो देखिए in case of H two O molecule as oxygen is small in size and has high electronegativity value, the bond pair are closer due to which it is subjected to large repulsion of bond pair bond pair. देखिए होता क्या है, ऑक्सीजन है ये, ठीक है, अब ये हाइड्रोजन है, ठीक है, तो चूंकि ऑक्सीजन का साइज भी छोटा है और इसका इलेक्ट्रोनिगेटिविटी भी ज्यादा है, ठीक है, जिसके कारण क्या होता है कि इसका जो bond pair bond pair repulsion जो होता है वो लार्जर होता है। समझ रहे हैं आप कैसे होता है, कुछ मेहनत नहीं है इसको समझने में। ये छोटा साइज है ऑक्सीजन का, तो ऑक्सीजन का जब साइज छोटा है तो ये दोनों का जो बॉन्ड पेयर है, ये हाइड्रोजन के साथ जो बॉन्डिंग पेयर यहाँ दिखा रहा है, इन चूंकि छोटे साइज का है तो ये दोनों पास पास रहेगा और साथ ही साथ ये इलेक्ट्रोनिगेटिव भी नेचर का है, बहुत ज्यादा हाईली इलेक्ट्रोनिगेटिव है, जिसके कारण बॉन्ड पेयर है, ये बॉन्ड पेयर दोनों का आपस में रिपल्सन ज्यादा होगा तो इसका बॉन्ड एंगल थोड़ा ज्यादा होगा। जबकि आगे जब आप बढ़ेंगे सल्फर और हाइड्रोजन को लेंगे ऐसे करके, तो है तो हाइब्रिडाइजेशन वही, दो लोन पेयर ऊपर और यहाँ दो पे बॉन्ड पेयर, लेकिन सल्फर का साइज चूंकि थोड़ा बड़ा है, साइज बड़ा है, जैसे सेंट्रल एटम का साइज बड़ा है तो ये दोनों थोड़ा दूर दूर रहेगा, जिसके कारण bond pair bond pair repulsion कम हो जाएगा। तो रिपल्सन कम होगा तो एक दूसरे से दूर थोड़ा ही भागेगा, नजदीक आएगा तो बॉन्ड एंगल छोटा हो जाएगा। आगे बात समझ में।
कुछ मेहनत नहीं होता है बच्चों, कॉन्सेप्ट से पढ़ोगे ना जीवन भर याद रहेगा, एकदम याद रहेगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। आप समझ गए होंगे अभी तक कि सेंट्रल एटम का साइज छोटा तो ये दोनों आपस में नजदीक आ जाएगा, जिसके कारण इन दोनों का bond pair bond pair repulsion होगा, तो एंगल बढ़ गया। रिपल्सन मतलब क्या, एक दूसरे से दूर भागेगा ना, एक दूसरे से रिपेल करेगा, इधर जाएगा इधर जाएगा, तो इसका बॉन्ड एंगल बीच में बन रहा है तो बढ़ गया। जबकि इसके केस में इसका साइज बड़ा है तो ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन का डिस्टेंस अपने आप थोड़ा ज्यादा है, जिसके कारण bond pair bond pair repulsion घट गया, घट गया तो रिपल्सन घट गया तो ये दोनों एक दूसरे से नजदीक आएगा तो बॉन्ड एंगल घट गया। उसी तरह से आगे बढ़ जाओ एच टू एस ई पर और एच टू टी ई पर, तो वही केस होता है, बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर दूर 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 हो जाता है, तो रिपल्सन छोटा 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 हो जाता है, तो एक दूसरे के आपस आ जाता है, नजदीक आ जा, मतलब bond pair bond pair repulsion घट जाता है तो एंगल भी घट जाता है। यही था, ठीक है। तो S atom is larger than O, bond pair bond pair repulsion is less as compare to H two O, ठीक है। तो ये हो गया यहाँ पे 25 क्वेश्चन, ठीक है, एक्चुअली 26 क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो मैंने पूरी कोशिश की है आपको कॉन्सेप्ट देने की बच्चों। अगर कहीं कुछ प्रॉब्लम लगता है वीडियो से रिलेटेड कोई भी बात हो आपके दिल दिमाग में तो जरूर बताया कीजिए, क्योंकि आप ही बच्चों के लिए मैं वीडियो बनाती हूँ, बहुत मेहनत जाता है इसको करने के लिए, लेकिन आप बच्चों के लिए मुझे मेहनत करने में भी कोई परेशानी नहीं लगती है। मुझे लगता है कि मेरे बच्चे पढ़ लेंगे तो बहुत अच्छा होगा और कॉन्सेप्ट से पढ़ेंगे तो और ज़्यादा उनके लिए भविष्य में भी अच्छा रहेगा। तो इसी आशा के साथ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो बच्चों। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और जल्दी से अपने ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिएगा ताकि वे बच्चे भी जुड़ सकें चैनल से। तो आप subscribe कर लीजिए चैनल को फटाक से बेल आइकन के साथ, ताकि फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय से मिले और जुड़े रहें साथ में। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, take care, have a nice day बच्चों।